चीफ गैस जो है वो आचुके हैं श्रीमान प्रताप सिंग काचरी अवाज जी जो की है कैबिनेट मिनिस्टर ओफ फूड और सिविल सप्लाइजिस कंजूमर आफेर्स गवर्मेंट आफ राजस्तान हम मारे बीच में आचुके हैं अपने हॉसलों के बल पर हम अपनी प्रतिभा दिखा देंगे भले कोई मंच ना दे हमको मंच हम अपना बना लेंगे जो कहते हैं खुड़ों सितारा है जट बढ़ा कर उनके सामने ही चमक करने के फीकी उनकी और सूरज खुड को बना लेंगे है हैरो नमसकार सश्रिया काल साधर अमिनना और आभार इस खूबसूरतशी शाम को आपगी खूबसूरत शिर्गत से सजागर और भी खूबसूरत बनाने के लिए दैमानी का पानिवाल कहीं दिल से आप सभी का स्वागत और शुकरियां अठा करब Khammah Ghani all of you. A very good evening and warm welcome everyone assembled here. I am Kalachan Sharma and I feel immense pleasure to take privilege of posting the grand event of annual function. So, let's capture some magical moments. The next three, some special memories. Let's surround ourselves with happiness and joy. So, without further ado, let's start. Our 16th annual function, Krishnayan 2022, with a huge, huge round of applause. How much do you know? झाल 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 जैसा कि आप लोग समझे गए होगे कि आज की शाम की शुरुवार बस थोड़ी ही देर में स्टार्ट ओने वाली है। लग रहा है आज सब सो रहे हैं। दौपेर के नीद पूरी नहीं हुई। हुई। जोड़ दार एक बर हुटिंग करके बताते जे कि दौपेर के नीद पूरी हुई की नहीं हुई। महाँ वालोगी तो हो गए। यहाँ वालोगी नहीं हुई आज पूरी। नहीं हुई। चलो कोई बात भी बहुत मैनत करिये हैं। हमारे बच्चे लोगों ने आज पूरा दिन यह लगे हुए है कि आज की शाम को जोड़ दार धमागेदार बनाया जाए। जोड़ पूछना चाहूंगे कि जैसा कि आज की थीन है। वैसे तो हम राधे राधे कहें या जैश्री कृष्णा पर आज की शाम जब एंड होगी। तो हम जरूर करेंगे कृष्णायन। जो कि आज की हमारी थीन है। कृष्ण भगवान को हम याद करने वाले हैं आज की दिन में। और इसी के साथ में वैलकॉम हम थोड़ इसी तेर में करेंगे। जब हमारे जजेज भी हमारे सामने होंगे। तब तक आप हमारे जो डीजे वाले भीया है। मैं चाहूंगे क्याते कि एक माइक परसिन और साथ मीजे का जो साथ को रहा है। वो शाम एक साथ के बैठ जाए। मुझा जाए। तो जोड़दार वच्चों को यहां पर दाए। हमारे जो साथ देने वाले हैं। उनके लिए बड़िया साथ कहना बड़िया साथ काना लगाती है। आए। वेकि लोड़िया पर को कहसी लीर हैweed म angef कर देने में सबचा में आए府 पहुत हमारी जितने भी यहां पर ओडियन्स आ रही है मैं उन्हें कहना चाहूंगी सेटल डाउन हो जाए फटावर से क्योंकि बहुत कम टाइम रह गया कि हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आज की शाम को अज की शाम की शुरुवाद होसी के साथ में एक सवाल मैं पूछना चाहूंगी एकशली क्या आप लोग बोड नहों इसलिए मैं एक सवाल पूछना चाहूँगी हमारी जो कृष्णा जी है जो काना जी है वो मोर पंख क्यों लगाते हैं कोई जानता है हो पर मोर पंक क्यूं लगाते हैं आपने कहानिया बहुत सुनी होगी जैश्री कृष्णा भी बहुत देखा होगा कृष्णा जी मोर पंक क्यूं दिखा लगाते हैं हमारी आपे पैनेंट्स भी आये हैं साथ में I hope उन्हें पता होगा कि कृष्णा जी मोर पंख क्यूं लगाते हैं चलो जी थोड़ा सा इने ब्रेक दे देते हैं कि आप लोग सोचिए थोड़ी दिर बाद में मैं नीचे भी आऊंगी तब आप लोगों से इंटरेक्शन होगा आमने सामने और तब देखेंगे आप लोग करेक्ट आंसर देते हैं कि नहीं देते मुझ मन्हों अलामने से ने आप लोग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो कर, दो कर दो चल दो तोफजाइब मेड़िक बादो कर एक दोफजाइ न कर दो भादो कर दो कर दोफजाई रखानी है झाल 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 स्टूडेंट्स तालिया बच्ती रहें हमें तुडेंट्स तालिया बच्ती रहें हमारी साथ हमारी गैस्ट जूड रहे हैं सो प्लीज अपनी एनर्जी को पूरी तरह से बढ़ा लीजे इस एन्वल फंक्शन फो यू तालियों की गड़गडाहट बनी रहें तब ही फंक्शन में चारचान लगते रहेंगे हम सभी के बीच में हैं प्रॉफेसर डॉक्टर राजीव जैन सर सर वाइस चैंसलर है यूनिवर्स्टी ओफ राजस्थान में और हम तहे दिल से सर का स्वागत करते है हमारे अन्गल फंक्शन में स्टुडेंट्स क्रिष्णायन थीम के लिए जो फील चाहिए जो एनरजी चाहिए वो डेफिनेटली वो वाइप सिफ आप सब सही हम तक पहुँच सकती है तो जितनी खुबसूरत थीम है जितने खुबसूरत आप लग रहे है जरा उती प्यारी प्यारी तालिया भी बजाते रहेगा अभी मुझे मज़ा नहीं आया अच्छा अभी एक बार और वान, ट्यू, ट्री, क्लाब ट्री ट्यास वो बिया नाइज हिपेप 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 ग्रेट येस हम सारी फैकल्टी से हमारी टेक्निकल टीम से एवन स्टूडें से भी रिक्वेस्ट करेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी जगा है लेकिन जड़ा हूटिंग बूस्टिंग करने में कोई कसा नहीं रहनी शाहिए तो जड़ा इनकी टकर के लिए यहां से तालिया बज़वाले ओके वान, टू, टू, ट्री, गो हिपेप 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 ग्रेट, ग्रेट हिपेप हिए और यंजि भॉप कि विए भॉप तू, और नब दो हिए प्रेंग पर पर विए तुप अपने होसलों के बल पर हम अपनी प्रतिभा दिखा देंगे भले कोई मंच ना दे हमको मंच हम अपना बना लेंगे जो कहते खुद को सितारा है जगमगाकर उनके सामने ही चमक कर देंगे फीकी उनकी और सूरज खुद को बना लेंगे इस खुबसूरत सी शाम को आपकी खुबसूरत शिरकत से सजाकर और भी खुबसूरत बनाने के लिए मैं मानी का पालिवाल तहे दिल से आप सभी का स्वागत और शुक्रिया अदा करती हूं Khamma Ghani all of you, a very good evening and warm welcome everyone assembled here. I am Kanchan Sharma and I feel immense pleasure to take privilege of hosting the grand event of annual function. So let's capture some magical moments. So let's create some special memories. Let's surround ourselves with happiness and joy. So without further ado, let's start our 16th annual function, Krishnayan 2022. with a huge, huge round of applause. Please Taliyah Bajhti Rahe. Biyani group of college was dream of Biyani members which has completed successfully because of the hard work of the most respected, our mentor, Honorable Shrimati Pushpa Biyani Ma'am. Her guidance always enlightened all of us and she is the real example of ideal woman who has proved herself by giving her contribution in making Biyani successful. We are indeed very privileged to have the strong pillars of our college. Honorable Chairman Dr. Rajiv Biyani Sir, Honorable Director Academic Professor Dr. Sanjay Biyani Sir, Director Research and Development Dr. Manish Biyani Sir and Dr. Neeta Maheshwari Ma'am. Students Taliyah Ke Saath, Havari Four Pillars Ka Swagat Ki Jiye. Biyani group of colleges has been accredited with grade A. It has also been conferred with Autonomous Status UGC New Delhi and it came into the mainstream of education in 2002 as Biyani Girls College. And under the umbrella of BGC we have 15 colleges imparting its education to you in the fields of science, management, education, nursing, law, yoga, naturopathy, ITI and pharmacy. Apart from academy courses, we focus on communication skill, overall personality development, quality education, skill development, life coaching and most importantly women empowerment. Also we express our special thanks and gratitude to our sponsors. GetRace, IMS, VLCC, EduLife, OmGen, Jewelers. The theme for 16th annual function is Krishna. Krishna is the major deity of Hinduism. He is worshipped as the 8th avatar of Vishnu and also as a supreme power in his own rights. He is the God of protection. He is the God of compassion. He is the God of tenderness. He is the God of love. You're the God of love. अब गुल्फाम हो रहा है तेरे साथ से गुलाम अब गुल्फाम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है वा मॉनिका माम बहुत खूप और अब हम बढ़ते हैं लाइटिंग ओफ लैंब सेर्मनी की तरफ सर्व प्रथम है पूजा गौरी पुत्र गणेश की जिनकी वज़े से है कृपा ब्रह्म्हा विश्नु महेश की हम लाइटिंग ओफ लैंब से पहले एक जैकारा तो हमारे सभी स्टूडेंट्स और फैकल्टी से बनता है सो गनपती बपा मोरिया गनपती बपा मोरिया अभी गनपती मोती डूंगरी तक भी अवाज नी गई गनपती बपा मोरिया गनपती बपा मोरिया अभी ओधी बपा मोरिया now we'll have our traditional auspicious lamp lighting ceremony as a tribute to Prathampooja Lord Ganesha the God of knowledge I request all the dignitaries to come on the stage to light the lamps, symbolically inaugurate the event So with all the guests, welcome to all our guests and welcome to all the guests. I request all the dignitaries to come on the stage I request all the dignitaries to come on the stage Mamma Mad呀 I request all the dignitaries to come on the stage चल्वां की सुदरा उडिजे तुकाजी थान्ठी सलके बार उंदा अबराँची तैने भुरी छिए देरी मंगोती topics है शनगा फिंहे नहीं है तैनल कीमानमा कॉणिजे देरी छहर के मंगोती topic है चछनल के मंगोती सैमादीähän मंगोती है देरी जन्द नाची उटे कुंक केशा ये जड़त पुट शोगा तुमारा अड़्जुन दिनू पूरे चाणी कावरिया जैदे जैदे जर्पद नसि जन्द नाची कावरिया जन्द नहींके. एपिवार व्या Sun कि अमया एपिव बैंट है. जो वा सून्हार रिफॉ हायए ़ और हनॉरि झाल कोुछ गार्यों होु dedi खाल करो माया झाल शुका सुन्हां a place of delight. It's an honor for us to show our feelings and gratitude to our guests. Sir, I would like again to request you all to again come on stage for a flower welcome. I will request to the Gushpa Biyani Ma'am, Chairman Sir and Director Sir that he will be our special guest today. Shri Pratap Singh Khanchari Awaz Ji, Cabinet Minister of Food and Civil Supplies, Consumer Affairs, Government of Rajasthan and Professor Dr. Rajiv Jain Ji, Vice Chancellor, University of Rajasthan का मंच पर आकर स्वागत करें. So please, मैं सभी दिग्निटी से क्वा रिक्वेस्ट करूँगी कि मंच पर आए. और students, आप तालियों के साथ स्वागत में कहीं कमीना होने दे. Sir, it's an honor for all of us to show our feelings. सभी के मीच में सीथरा मगरुबालशी भी हाए है. हम उनका भी अभिननन करते हैं. तहे दिल से स्वागत है, Sir. स्टुदें, सो प्लीज, लाइट, ग्लाब! हम सभी यहाँ है. तहे लाइब है. इसलेटिए यहाँ है. तो प्लाइब है. कर दोगा है मैं डारेक्टर सर से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो प्रोफेसर डॉक्टर आजीव जैन्दी सरका स्वागत करें करें डारेक्टर वें अजीव जैन्दी औरोफेस्ट करें जात्यारेक्टर से रिक्वास्ट। अब मैं राजीव सर से रिक्वेस्ट करोंगी कि वो सीतारा मगरबाल सरका भी फूलो को भेट कर स्वागत करे स्टूडेंट्स तालियों की अवाज कुछ सुना ही नहीं दे रही है मुझे तो लगा था बियानी सरा हुटिंग और बूस्टिंग करने में सबको बात कर देती है हाँ, that's why I like बियानी जो कि अभी आपकी नहीं बुक भी आ रही है स्वयम की खोज You are poet, founder of a VAP educational portal and winner of numerous awards like Rajasand Ratna Award in Laitaste and titles, inspirations for all of us We would like to invite a powerful personality on the stage who always create history and never give up What we really want to do The person with big dreams is more powerful than the one with all the facts Sir, हमेशा अपनी बहुत सारी बातों को हमेशा हमें गाइट करने की कोशिश करते हैं मोटिवेट करते हैं और अल्टिमेटली यहीं बताते हैं कि अगर महनत आदत बन जाए तो कामियाभी मुकदर बन ही जाती है तो ऐसी पारफुल परसनालिटी को तालियों के साथ स्वागत कीजे प्रफिसर डॉक्टर संजे बियानी सर ग्रेट, थैंक्यू मैं पर इंट्रोडिसिंग में आज सबसे बहतरीन बात तो यह है कि चेत्र महा और उसमें नवरात्रा का पहला दिन और देवी पूजन का दिन मुझे लग रहा है आज देवी अरागना भी होने वाली है और क्रशना को भी याद किया जाने वाला है और मुझे पुरा विश्वास है क्योंकि मैंने आपकी पूरी आइटिनरी पड़ी पुरा प्रोग्राम देखा और मुझे पुरा विश्वास है क्रशन तत्व अगर आप एंड तक बने रहते हैं तो आपको अपने अंदर बैठावा क्रशन महसूस होने लगेगा मुझे लगता है कि कॉरोना के बाद बहुत सी निराशाएं आई बहुत सी समझाएं आई बहुत भै था बहुत डर था लोग घरों में बंद थे और ऐसे में मुझे लगा कि हम किसको याद करें क्या हम राम को याद करें जो 7000 साल पहले की गटना है या फिर 5250 साल पहले करशना को याद करें जो कुरुशेत्र की गटना है या फिर हम लोग महवीर, बुद, जीसस और लगबग 1500 साल पहले मुहमद साब को याद करें मुझे लगता है इन सब किरदार में क्रिश्ण को समझ जाते हैं विखाते हैं तो आज ना सिरो हम अपने यूवाओं को मोटिवेट करेंगे बलकि उन यूवाओं में छुपा क्रिश्ण तत्वब भी प्रिगट होगा इसलिए मैं चाहता हूँ कि किसी भी प्रोग्राम के शुरुआत होती है जब दर्शक बहुत उत्साहित हो इसलिए मैं चाहता हूँ कि एक बार आप मुझे बताएं आप कितने उत्साहित हैं इक बर ताली बजाएं。 और एक बर मुझे बतायें हूटिंग भी कर सकते हैं, चिल्ना ह Up steril और उर्जा 나नी जा सकता उरजा परिवर्तित होती है सो में आज सबसे पहले स्वाकेत करना चाहता हुए और एक। मैं को पूरा मदध करते रहتें में उनको पृती अपनी क्रतक्येत प्रक्ता हूं बहुत समय पाएंब और उस वज़े से प्रोग्राम अपनी तैसीमा से स्टार्ट हो गया है मैं आपके प्रती धन्यवाद ग्यापित करता हूँ ठेंक्यू बोलता हूँ और एक बर आप भी थोड़े ताली बजा के बता दीजी सर को कि आप भी ठेंक्यू बोल रहे हैं आवाज नहीं आई क्योंकि प्रताब सर जाने जाते हैं उर्जा के कारण उच्साह के कारण शोरी के कारण तो उन्हें तभी अच्छा लगता है जब आप शोरी के साथ आवाज करते हैं जरा बताइए ना आवाज करके कि आप खुश हैं बजाईए एक बड़ तालियो और करिये आवाज और बताईए सर को कि गुड़ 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 वैसे आज शक्ती का दिन भी है शक्ती परादना भी होनी है मैं दूसरा धन्यवाद देना चाहता हूँ हमारे महाविद्याले जो संबदता रखता है रास्तान विश्विद्याले से वहाँ के वाइस चांसलर साब डॉक्टर राजीव जैन साब भी हाएवे है और ये एक बहुत ही सोभागय का अफसर है कि युनिवर्सिटी के वाइस चांसलर साब हमारे बीच में है तो आईए एक बार सरका भी क्योंकि बहुत ही रेर मोमेंट है ये कि मंतरी साब का और वाइस चांसलर साब का अपने प्रांगण में होना और किसी भी कॉलेज की असली ताकत है कि वहाँ कौन लोग आते है वहाँ कैसी बिल्डिंग बनी है वहाँ कैसे एक्यूब्मेंट है ये कोई खास बात नहीं एक आदमी अगर हाथ रखता उसके फिंगर फ्रिंट पर्मानेंटली वहाँ चले जाते है उसकी पूरी बैलेंसे डुआ आ जाती है उसके पूरे डियने और आरने वहाँ पर सकन हो जाते है इसलिए इसलिए इनसान बहुत ताकतवर है और इनसान में भी टीचर और लिडर बहुत ताकतवर है इसलिए आई एक बार फिर ताली बजा देते हैं सर को भी थैंक्यू बोल देते हैं शुक्रिया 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 थैंक यू हमारे बीच में हमारे यहां के नेता हमारे विद्यादर नगर से सीता राम जी भी आए में और वो भी जब भी कॉलेज में पहले जब भी काम होता है जब भी बुलाया जाता है और मैं तो कहूँ कि कभी हम भूल भी जाते हैं तो भी सर यहां अगर हमारा होसला आप जाई करते हैं ताहिए एक बार सर के लिए भी हम ताली बजाए शुक्रिया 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 आज हमारे बीच में नर्सिंग कॉंसिल से भी रेजिस्टार साब आये में और मैं उनको भी दिल से शुक्रिया देता हूं सर आप में भी बहुत सकारात्मक उड़ जाए और आप हमें बहुत प्रेरित करते हैं और मैं आपको एक आदर्स शिक्षक के रूप में आपके विक्तित्व को यहां देख यहां दो कि आती नहीं मा पर आज विषयश रूप से यह थे दलाता हूं कि बच्चों के सबसे महिद्भूर बात जो इस college हमेशा से focus करता है वो है संसकार क्योंकि हम उन्हें कितना भी पढ़ा दे उन्हें कितना भी ताकतवर बना दे पर अगर संसकार नहीं है तो वो अपनी चमताओं का दुरूपयोग करके नुकसान करेंगे, समाज का नुकसान करेंगे इसलिए college के हमेशा ये रहा कि हम करशन तत्वों को यहां रखें और इसलिए किताबों की भी रचना की गई मैंने भगवत गीता को बहुत गहराई से पढ़ा बच्चों की language में उसे English और Hindi में translate किया और मैं चाहता हूँ कि मुझे एक काम करने का उसर मिला मैं हमारे chairman sir जो कि एक योगी है मुझे लगता है कि वो लगबग 12 से 15 गंटे प्रती दिन काम करते हैं और 365 दिन काम करते हैं और उनके बिना इतनी dedication के प्रोग्राम ही संबव नहीं था college जो आज एक college से start हुआ था और 14 college तक पहुँच चुका है ये college जो medical college में ये college जो अब आईरवेद college में और ये college जो अब university campus में बदलने जा रहा है उसके पीछे राजीव सर का बहुत बड़ा योगदान है उन्होंने एक एक पैसे को, एक एक एट को, एक एक equipment को बहुत सही जाया है, बहुत ढंसिक है तो आईए एक बार हम हमारे chairman सर को भी thank you बोल देते हैं क्योंकि उनकी शिद्दत के बिना, उनकी ताकत के बिना, उनके dedication के बिना ये संभव नहीं था, ताली बजनी चाहिए, ताली बजनी चाहिए देखो बच्चो मैंने तुम्हेरे को दो ही बात सिखाई है, अगर ये दो बात होती है knowledge, skill and discipline, मैं बहुत ढूंडा, मैं secretary गया, jda गया, collect rate गया, north block गया, south block गया, कितने लोगों से मिला पर मुझे पता लगा कि knowledge, skill and discipline सिर्फ हमारी success में 20% रूल लड़ा करते हैं, 5, 5, 10, बस लेकि असली चीज़ दो ही है, सकारात्मक सोच और उसा, अगर ये होता है तो हम बहुत तरक्य करते हैं लेकिन अगर हमारी सोच ही सकारात्मक नहीं है, अगर हम उत्साहित नहीं है, तो फिर हम बहुत पिछड़ते हैं, इसलिए उत्सा को बनाए रखिएगा, पूरे प्रोग्राम में अच्छे लोगों को, अच्छे कारी को, अच्छी performance को मोटिवीट करते रहिएगा, तो इसे ह प्रोग्राम बहुत शंदर बन जाएगा, मैं इसी हाशा और विश्वास के साथ, कि आप जब ये प्रोग्राम खत्म होगा, तो आप के अंदर बैठा वा क्रशन टत्त हुआ हो, वास्तन में प्रगट होगा, क्योंकि ये प्रोग्राम सुनने का नहीं है, ये प्रोग्राम जानने की बात नहीं है, ये प्रोग्राम फील करने वाली बात है, और जिस जिए को हम फील कर जाते हैं, वो हमारे अंदर उतर जाती है, तो मुझे पुरे विश्वास है कि आप पुरे सहयोगी बने रहेंगे, जहां शान्ती है वहां शान्ती बनाएंगे, जहां ताली है वहां ताली बजाएंगे और इस प्रोग्राम को खुब सुरत बनाएंगे आप सब लोगों को आज इस प्रोग्राम में पार्टिसिबीट करने के लिए यहां आकर हमारा होसला फजाई करने के लिए सभी पैरेंट्स और मेरे प्यारे विद्ध्यारतियों को बता निवाद देना चाहता हूं शुक्रिया, शुक्रिया और शुक्रिया Thank you so much We are really fortunate to have your guidance and support with us without you all the work all of this would not have been possible अब हम बढ़ते हैं कृष्णा स्टूती की तरफ इससे पहले इससे पहले मैं Dr. Manish Biyani sir say request करूंगी कि हमारे बीच में Dr. O.P. Sharma ji bhi hai Director College Development Council University of Rajasthan Department of Psychology University of Rajasthan सो समय request करूंगी कि हम sir को भी एक बार सम्मान करें और हमारी students एक बार अच्छी सी तालिया बजा दे स्टूरें सालिया बच्चती रहे कमान लेट्स क्लाइप और अब मैं के सो प्लीज स्टालियों के साथ सरका स्वागत बंदार हे बंदार हे बहुत बहुत धन्यवाद मैं हमारे सभी अतिति गणों का विध्याले प्रांगन में तहे दिल से शुक्रिया आदा करती हूँ आने के लिए और हम बढ़ते हैं अब इश्वर सुति की तरफ जब चारो और अंधेरा हो जब दुखों ने तुम को घेरा हो तुम कृष्ण का दीब जला लेना सब हाल कृष्ण को सुना देना वो देंगे समाधान हर बात का चाहे प्रश्न कुछ भी तेरा हो We dance for God We dance for hope We dance for nature We dance for laughter We are the dancer We create dreams So, to show the power of almighty We would like to invite our students To present a powerful Ishwar Suti Devoted to our Hindu tradition So please welcome The power of Biyani Our Biyanites With a huge round of applause Come on, Soren, इडिवा फस्पवाम्स शिवही सुन्दर है जागुठ कर देखो जीवन जो जागर है सत्थम शिवं सुन्दरम सत्थम शिवं सुन्दरम सत्यम शिवं सुन्दरम सत्यम शिवं सुन्दरम सक्क्रम्षीवं सुन्दार्म्ध। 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 हुआ के एक के दाया। अज़ नाजी है जाजी सब्सक्राइब अज़ नाजी है जाजी है जाजी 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 रंग असा रंग मिले नए नए ढंग किले खुशी आज़ गार मेरे जाजी है जाजी पी हुपी हुपपी हालते पूपूपयाल जपे आंगन आंगन है परियों ने घेला अनगत नाजी जजाओ औरी सब्सक्राइब आजी मेरे जिया घर आए आजी मेरे जिया घर आए आजी पारो आजी मेरे जाजी उер आजी मेरे जाए आजी मेरेत रालतव शम्हां युच पाह सेक'd यॉपूपूपन घर आए अमरी प्रसु नभु बरसाने में, बरसाने में सारी नभु भूल मचा गए, बरसाने में वे शुमानों के घर संतान भई वे शुमानों के घर संतान भई आनंग के घरिया नाई बढई छारी सारे बज़ में सब सब आच बनाने बरसाने अमरी प्रस बरसाने बरसाने यमना जीतो कारी कारी राधा गोरी गोरी यमना जीतो कारी कारी राधा गोरी गोरी मेरा दाजी की रजदाने लागे मने कारो खारो यमना जी रपाने लागे मेठी रस से वर्यो और दाज़ा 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 खाना नितन पुली में टेरे सुखरे पारवार कोटेन रूप रेमने मोहन दोन आए पार रूप रंग कीछ नवेले पटेर अने लागे मने खारो खारो एमना जीरो पानी लागे मने खारो खारो एमना जीरो पानी लागे मटकी तोड़े माखन खाए फिर भी सब के मन को भाए मतकी तोडे माखन खाए, फिर भी सब के मन को भाए, राधा के वो प्यारे मोहन, उनकी महिमा हम सब गाए. What a religious and graceful start of the show. This performance truly signified the tradition of our country. Ladies and gentlemen, put your hands together for this beautiful performance. Now, it's time yet for another day of the year to exhibit the talent of our students to bring to your kind notice the academic excellence and the medals they have achieved in the outstanding performances in the studies and the grace that they have achieved in the extracurricular activities and in everything they speak, they perform today as a cultural fest unfolds. Now, I would like to call upon stage RJ Mollie to continue with the prize distribution ceremony. Thank you so much, Kanshina Ma'am. Hello all of you, once again. As you all know, I have been a Roo-Baru for the first time. And I want you to be a great talent for everyone, whatever you have come here. A great talent for everyone. Because we say that we start a good job, so which has been a great talent for everyone who has come here and our parents and students who have come here. It's a great talent for everyone. Thank you so much, all of you. And now I would like to request our Chief Guest, Special Guest and Guest of Honor to come here to the stage and our Jam of the College, Toppers, and the fans are the best talent for everyone, and I would like to call our guest on the stage. It's a great talent for our guests. के लिए हैं की विए जाल कि बीग कर दोचछान दोच अब किये च्रील इस्ट है क्टी जी अफैर्स गॉवन्मनेंट ओ राजुसान हमारे साथ मैं साथ में है दोक्टर ओपी शर्मा सहां साथ मैं है दॉक्टर सुधीर भंडारी सहब, प्रॉफेसर दॉक्टर राजीव जैन सहब, ओके, जितने भी हमारे गेस्ट आए हैं, I hope सब लोग स्टेज पर आ चुके हैं, वेलकम सर, एक बार फिर से आप लोगो को मेरी यानिकी आर्जमॉली के ओर से, अब मैं जाहूंगी, हमारी जो स्टूडेंस हैं, जो जैम्स आप दो कॉलेज हैं, उनके लिए जोर्दा तालिया हो जाएं, क्योंकि उनका अनॉंस्मेंट मैं करने वाली हूँ, जो कि हमारे कॉलेज के गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं, जोर्दा तालिया हो जाएं, हमारी स्टूडेंस के लिए, मिस भूमी का शेखावत, डिपार्टमेंट ओफ साइंस, सबसे पहले गुलाना चाहूंगी, मिस भूमी का शेखावत, मिस पुर्वा गौतम, डिपार्टमेंट ओफ एजुकेशन, जोर्दा तालिया, तालिया रुखनी नहीं चाहिए, और आप लोगों को खुशी होगी जानके, कि यहाँ पर यूनिवर्सिटी के और से, इन्हें मिला है गोल्ड मेडल, जो की बहुत बड़ी बात होती है, कि आज के टाइम पर हमारी महिलाएं कहीं पीछे नहीं है, तैंक यू सो मज़ सर, आप लोगों कहीं आपर आए, और साथ मैं कहूंगी कि एंजॉई करेंगे, आज की शाम को आप बहुत अच्छे से, तैंक यू सो मज़, तो कष्ट जरूर देंगे हम, जोर्दार तालिया हो जाए हमारे बच्चों के लिए, और हमारे गेस्ट के लिए, नाव फर्स अफल, आई कॉल, अपर्टमेंट आफ साइंस, भारती अगरवाल, रैंक फर्स्त, मेगा, बीसी सेकंड एर, Rank first Ankeetha Singodhya Anjali Yadav Ankeetha Sharma Megha Sharma Nidhi Kumavat M.S.E. Yogita Sharma M.S.E. और जिन girls का में नाम ले रही हूँ इन सबने first rank फाय है तो प्लीज स्टेज पर आजाएए यहाँ पर जिनके भी नाम बोल रही हूँ Yogita Sharma, Ayushi Gupta, Bhumika Shekhavat फटाफट से आजाएए Now it's time to rank second मिताली Sharma, Megha Seney, Nikita Seney, Sakshi Parik, Pooja Jaakhar, Dipti Chokan, Ankeetha Agarwal, Sonam Ranva, Minakshi Kanwar, Ankeetha Verma Zorda Taliyah, Taliyah नहीं रुकनी चाहिए क्योंकि यह जो बच्चे है यह आप ही में से एक हैं जिनोंने आज first और second rank पाया है Zorda Taliyah हो जाएँ इनके लिए Now it's time for 2020 and 2021 जिनोंने रंक किया है first नाम भुदधाराना चांगी, Pooja फटा फट से आजाएँ स्थेज़ पर Mannia Sharma Manisha Manisha Kumari Nikita Sharma Bharati Seney जाबर भी है फटा फट से स्थेज़ पर आजाएँ they all are first rankers of the college 2020 and 21 Bharati Agarwal, Nimisha Saini, Anjali Pandit Bharati Agarwal, B.A.C. third year Nimisha Saini, B.A.C. third year Anjali Pandit, B.A.C. third year Sakshi Gupta, M.A.C. Rubina Bano, M.A.C. Seema, M.A.C. Akansha Sharma, M.A.C. Sonu Kumari, M.A.C. Gargi Rai, B.A.C. Megha, B.A.C. Pooja Agarwal, B.A.C. Zorna Taliyah, Taliyah नहीं रुकनी चाहिए क्योंकि यहाँ पर बच्चों के जो गिंती है वो नहीं रुकने वाली है आज Pooja Agarwal, B.A.C. एक है एक में बाद को एक है बाद कर दो है भारती अगरवाल, परसंटेज हैं, उनके 87.33, B.A.C. फटाफट से स्टेज पर आजाई हैं, मैं नाम दहराने वाली हूँ, निमेशा सेनी, 83 परसंटाइल, अंजली पंडित, 75 परसंटाइल, ओके थोड़ा सा विराम लेंगे, ताकि हमारे गैस हैं, थोड़ा सा रेस्ट कर ल थाइंक्यू सो मच सर, लेकिन मैं हमारे मिनिस्टर सर से रिक्वेस्ट करूँगी कि सर, यह हम सभी के लिए सौभागे की बात है, कि अन्वल फंक्शन का दिन है और आपकी शिर्कत है, तो स्टूडेंट्स, एक तो जो यह चुपचाफ साइलेंट वाली जो फीलिंग है, उ एक बार और जोड़ दर तालिया और अपनी अवास के साथ हम सर को बुलाएंगे, वान, ट्यू, ट्री। प्रोग्राम हो, मैं डांस देखूँ, अब इतनी देर से इतना लंबा चोड़ा प्रोग्राम कर दिया, डांस एक भी नहीं हो, इस सिर्व एक किस्ट बगवान की इस्तूती हुए, कॉलेज और यॉनिवर्स्टी का फंक्शन हो, और बच्चों का डांस नहीं हो, तो गड़ राजिव बियानी जी, संजे बियानी जी, और आपको छोड़ बाई के नाम है, मनीज बियानी जी, तीनों भाईयों को, सर्ब से अच्छी बात ही है कि इन्होंने बहुत बड़ी बात कहीं कि हमारी माँ अमारे साथ है, इसके लिए इनका ताली बजा के स्वागत करें, क्यो हमारे सिताराम जी अगरवाल साब पहली भाग गया गी, आदने सिताराम जी अगरवाल साब चले गए, हमारे मनोज मुद्गल जी, डॉक्टर ओपी सर्माजी, ससी कान सर्माजी रजिस्टरार, ठान सिंग जी, और सब स्टूडेंट इतनी भी है, सब बहुत स्मार्टली तय प्यार होके आईए, मैंने ये जरूर देखा, मैंने देखा आज आपका एन्वल फंक्शन है, बहुत बच्चिया चली जाएगी, पास्ट हो जाएगी, तो ये पांच अजार से ज्यादा बच्चियां यहां पर पढ़ रही है, मैं पहले भी इस कॉलेज में आया हूँ, ये कॉलेज बहुत अच्छा, यहां के स्टूडेंट बहुत अच्छी है, यहां के टीचर्स बहुत अच्छा है, और सब बच्चियों से एक ही बात कहूंगा, इस दुनिया में डिप्रेशन के लिए कोई जगे नहीं है, जो बच्चियां डिप्रेशन नहीं होती, घबराती न वो निश्चित रूप से सक्षेज होती है, एक बात टैकर लेना बच्ची हों, किसी से डरने की जर्थ नहीं है, किसी भी बच्ची को कभी भी लगे, मैं सब बच्चीयों से प्रामिस करता हूं, क्योंकि मैं खोद स्टूटेंट मुव्मेंट से निकला वाव्यक्ति हूँ, म मुझे याद करना आपकी आवाज में मेरी आवाज मिला कर मैं आपको ताकत दूँगा, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ. और मैं आप सब को कभी कोई बच्ची को कोई परेशान करे अब लगे बच्ची को कि मैं घरवालों को नहीं कहूंगी मैं तो अकेली पढ़ गई मेरे नंबर नोट कर लिए वैसे तो भगवान की कृपा मेरे उपर इतनी है मेरा नाम भी लोगे तो सामने वाला डरेगा कि प्रताब सिंखाचरी आवाज को फोन कर रही है फिर भी आपको मैं नंबर दे रहा हूँ मैं बच्चीयों को हर कॉलेज में नंबर देता हूँ 9829010010 98290110 मेरा नंबर है कभी भी किसी बच्ची को जरत पड़े किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो याद करना बच्चीयों को फैमिली का मेंबर मान कर मैं आपकी मदद करूँगा मैं आप सब बच्चीयों से प्रॉमिस करता हूँ और यहां पे बहुत चा फंक्शन और्गिनाइज किया आप कृष्चन के भक्त है हमारे गाओं खाचईयावास में भी गुपिनाज जी की पूजा होती है और आपने तो कृष्चन आयन नाम दिया है कृष्चन भगवान की माया तो स्पेशल है और जितने लोग यहां बैठा है तै कर लेना बच्चियों जवानी बहुत दिवानी होती है इसको कंट्रोल करके रखना है तै बात और समाल कर रखना है क्योंकि इसी जवानी से आपका फ्यूचर है सबसे कम उम्र यदी किसी की है तो कॉलेज लाइफ यूनिवर्स्टी लाइफ की उम्र बहुत कम है लेकिन हमारा फ्यूचर इसी पे खड़ा है हमें समझदार बनना है लेकिन डरना नहीं हर उस बच्ची को हो क्या रहा प्रॉब्लम एक हो गई कोई बच्ची फेल हो जाए डरने की जरुत नहीं है जरूरी नहीं हर बच्ची टॉप करेगी टॉप तो कोई एक करेगी अलग अलग फिल्ड होता है कोई बच्ची पढ़ने में उशार होती है कोई गाना अच्छा गाती है कोई डांस अच्छा करती है कोई बिजनेस अच्छा करेगी अहर फिल्ड अलग अलग बच्ची के लिए बना है इसलिए कहीं मत डरिये घबराईए माझ सबसे अच्छी बच्ची कौन है जो कमजोरो क्लास में उस बच्ची की मदद करे वो सबसे अच्छी बच्ची है और जो घमंड करती है जो बच्ची तै कर लेना कही बार जो बैक्बेंचर्स होते हैं न स्टूडेंट बाद में पता चलता है ये तो बहुत टॉप पे चले गए इसलिए घमंड मत कीजिए घमंड के लिए कोई जगे नहीं है और सब बच्चियों से कहूंगा जिंदगी में सब कुछ वापस आएगा लेकिन बीतावा वक्त कभी वापस नहीं आएगा इसलिए टाइम मेनेजमेंट का जमाना है जो टाइम की वैल्यू करेगा टाइम उसकी वैल्यू करेगा जमाना बदल रहा है इसलिए इस वक टाइम मेनेजमेंट के अनुसार काम करना है सब बच्चियों को बढ़ाई देता हूँ और मुझे अच्छा लगा, मुझे बताया कि यहां से जापान गई बच्चिया मनीज जी वहां पर है वहां पिएजडी करके आई, उनके परिवार के लोग गए बहुत अच्छी बात है मैं आप सब को एक बार फिर बढ़ाई देता हूँ बच्चियों के साथ हम सब खड़े है और आज नवरात्रा इस्तापना हुई है आप खोद इस बात को जामते है कि नवरात्रा इस्तापना का मतलब क्या है बेवज़ आदमी अकड में घूम रहा है वह समझता है मेरे पास है तेरे पास तो कुछ है ही नहीं यदि पैसा चाहिए तो लक्ष्मी मा विद्या चाहिए तो सरश्वती मा और ताकट चाहिए लडने के लिए मा मुझे ताकट दे मुझे 50 लोगों से लड़ना है 100 से लडना है तो दुरगा मा, पैसा लक्षमी जी के पास, विद्या सरस्वति के पास ताकत दुरगा मा के पास, तो आदमी के पास तो कुछ है ही नहीं, बेवजे परिशान हो रहा है तीनों चीफ मा के पास है राजन नवरात राश्तापना है, मैं सब से कहूँगा एक ही decision होना चाहिए जिस घर में माँ बेहन बेटी का सम्मान होता है वाँ लक्षमी जी का वासा होता है और शामती होती है इसलिए संप और शामती के लिए बच्चियों का सम्मान होना बहुत जरूरी है आज के दिन मुझे college में बुलाया और नवरात्रा इस्ताफना के दिन आपने annual function रखा है आप सब को बदाई और सब बच्चियों के लिए मैं क्रिश्न वागवान से प्रात्ना करूंगा आपकी सब की मनों कामना पूरी हो सब हमेसा हस्ती रहे आगे बढ़े और सब के चेहरे पर हमेसा मुस्कान रहे आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद जये हैं जैसा कि सर ने कहा कि गुजरवास हमें वापस नहीं आता और सर का एक फोन ही काफी है ये मैंने power देखी सर की एक बर college जो एक university बनने जा रहा है जब सर का एक फोन गया तो कुछ problem थी सर वो सोट आउट हो गए थी आपको उसके लिए मैं अभी यहाँ मंच पे बढ़ाई देना चाहूंगा थैंक्यू बूलना चाहूंगा और आपके decision making और शिक्र निर्ने लेने की जो तरीका है उसकी हम 10 gemacht सर बचोंने और टीचर्स ने पूरे ब्रज को यहां इखटा करने की पूरी कोशिश की है, बस कमी हमेरे बच्चों की तालियों में है और जरा उनकी आवाजों में है। स्टूडेंट्स, कृष्ण रादा बनने को सब तैयार है या नहीं? नहीं आवाज आई, तैयार है या नहीं? तो जरा कृष्ण की वादसल्य में परफॉर्मेंस के लिए बुला ले। आत्मा हूं कभी परमात्मा हूं, योगी हूं कभी जोगी हूं, यथार्त हूं कभी परिताप हूं, राग हूं कभी गीत हूं, प्रेम हूं कभी ममता हूं, मैं वादसल्य सी ममता मैं मा, हर वक्त तुझ में शुमार हूं, हर वक्त तुझ में शुमार हूं Now ladies and gentlemen, here is a performance which will let us all feel the joy of motherhood, the joy of childhood and the joy of divine relationship of Krishna and Yashoda. Our students are so much excited to show their energy in front of you all with a dance performance Vatsalya. और जहां Krishna है वहाँ वातसले अवर्शे होगा, लेकिन कैसे आईए जानते हैं हमारी अगली परफॉर्मेंसे, तो जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए हमारे next performers का. नमस्तार, अभिनन्दन आप सभी का कृष्णायन में, भक्त वस्सल श्री कृष्ण के आशिरवाद से, आप सभी आज बियानी प्रांगन में, आनन्द उत्सव कृष्णायन में पधा रहे हैं. देखिए, स्वयम गोविंद आए हैं आपको आनन्द से सरुबार करने के लिए. चलिए दर्शकुन, एक बार फिर हम आपको लिये चलते हैं द्वापर में, जहां पर स्वयम नारायन धर्ती पर नरलीला करने अवतरित होने वाले हैं. काराग्रह में मा देव की और वासुदेव के यहां जन्म लेनी वाला है एक विलक्षन बालत, जो भविश्य में महाभारत का सुदर्शन नायक बनेगा, और संपूर्ण विश्व को गीता का जीवन दाइनी उपहार देगा. तभी तो है कृष्णायन, संसार की समस्त आधी युव्याधियों का हरन करती है गीता और उसकी प्रणेता है वासुदेव श्री कृष्ण, योगिश्वर श्री कृष्ण, कृष्णम, कृष्णम, आईए हर्षित मन से चलते हैं गोकुल गाउं में नंद बाबा के घर, जह मैया यशुदा अपना संपून वादसल लुटाने वाली है अपने नठखट माखन चूर कर। भायो क्रेश्ण अवतार, भायो क्रेश्ण अवतार, जाने जमुना जग नहीं, श्री हरी को अवतार, पावन पद परसन चगे, बढ़ी जमुन जल था, भायो क्रेश्ण अवतार, भायो क्रेश्ण अवतार, भायो क्रेश्ण चूर कर। श्री हरी ने रविशुताहित, दियो चरन लटका, दियो चरन लटका। चली कुमारे नंद नी, आए नंद कुमार, प्याग बिना संभव नहीं, जीव जगत उधार, जीव जगत उधार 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 जीव जाबन लाली जीव जीव जगत उतना जीव जीव सर्ग ऋधार फिह करत्ग जाओं उधार जिगत उतमें जैना जीव जगत एका जीव जगत उतना आयो है ये शुड़ा घर नंद परार चा गया अनंद हुआ दुखर निहार मर्द तो है वोहे तैसे ये तन है या लाँ कोई दर हेगा ना कोई प्रेश्ट गोपार उबे राज गाय जगिते के सुर्कार कोई दर हेगा ना कोई प्रेश्ट गोपार कर दो कर दो कर दो कर दो इन शुमती मैं यहसे मुलिव पलाल इन शुमती मैं यहसे मौनी दिखाला राधा क्यों कारी ने क्यों काला राधा को बारी में क्यों आना वोली मुझसे पादी मैया लानन का पादा आया पादा आना वोली मुझसे पादी मैया लानन का पादा आया पादा आया लाधा प्या वोली में का आया किसी ने काला, ये शौमती मैं ऐसे मौनी में लाला किसी ने किसा कैसे मौनी में लाला ये अकली, में लाला ये अकली मैं लाला ये शौमतीन बारा नट खट हरे प्रिशन कनहया आकर यशोदा मलिया बारा नट खट हरे प्रिशन कनहया आकर यशोदा मलिया बारा नट खट हरे प्रिशन की छुच़ी टुची ट खर का italiano बारा नट खोड़िया पिश्ची टोषत और ज़ी तु शुचत टोपी रू film बजने दुपार बजने जोल्खत दुच्वन खीड़िया पिछ पिछिँ बार आगे आगे गई या पीछे पीछे बार बिच में में रो मदने कुपार चुचकी चुचकी देया चुचकी चुचकी बार चुचकी बार गोकुल में है जिनका वास गोपियो संग करे निवास गोकुल में है जिनका वास गोपियो संग करे निवास देव की यशोदा है जिनकी मईया ऐसे है मेरे कृष्ण कनहिया What a magical performance, I am literally thrilled पानी के बिना नदी बेकार है अतीथी के बिना आंगन बेकार है प्रेम ना हो तो सगे संबंधी बेकार है और जीवन में अगर गुरू ना हो तो जीवन बेकार है आज महावध ध्याले प्रांगन के इस खास event पर परम पुझेशी किरीग भाईजी हम सभी के साथ में है ये हमारे लिए एक सोभागे की बात है मैं सभी की तरफ से college chairperson आदर्निया पुष्पा वियानी मैम से आगरे करूंगी कि वो गुरू जी को पुष्पु भेट कर उनका स्वागत करे जोधार तालियों के साथ सबी students स्वागत करे परम पुझे किरीग भाईजी महाराज का बहुत बहुत शुक्रिया मैम सर बिल्कुल सही कहा बंद हो जाएं सब दर्वाजे नया रास्ता दिखाते हैं गुरू बंद हो जाएं सब दर्वाजे नया रास्ता दिखाते हैं गुरू सिर्फ किताबी ज्यान ही नहीं जीवन जीना सिखाते हैं गुरू तबी तो कहते हैं कि अगर गुरू और गोविंद दोनों खड़े हो तो गुरू तब भी उपर होता है बियानी परिवार के साथ-साथ हम सबी के लिए भी ये बहुत सौभागे की बात है कि आज के इस खास दिन परमपूर्जे श्री किरीट भाई जी हमारे बीच में है हम सबी को आशिरवाद देने के लिए आगे जब तक हम सब हमारी किरीद भाईजी से कुछ आशिर वचन प्राप्त करें उससे पहले एक और खास मौका है प्रोफेसर डॉक्टर संजय बियानी सर हमें हमेशा नया ज्यान नई बाते कभी आध्यात्म से संबंदित कभी जीवन से संबंदित सिखाते हैं और आज बहुत खास मौका है कि सर की नई किताब स्वयम की खोच का विमोचन का भी दिन है और इससे जादा बड़ी बात क्या होगी कि सर के गुरू के हातों से ही उस पुस्तक का विमोचन हो तो सर की किताब के लिए गुरू जी के लिए डॉक्टर संजर बियानी सर के लिए बियानी परिवार के लिए और कुछ नहीं तो अपने खुद के लिए ही एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें और मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि गुरू जी बियानी परिवार स वो भी मंच पर आएं ताकि ये मौका और भी खास हो जाएगा आपको मैं ये बताना चाहूंगा कि ये बुक जिसका नाम है स्वैम की खोज जो ये मदद करती है स्वैम को जानने और खुद में चुपी हुई अनंत संभावनाओं का पता लगाने के लिए अक्सर हम लोग ये जान ही नहीं पाते कि खुद को जान लेने से सब कुछ आसानी से जाना जा सकता है ये पुस्तक आपको स्वैम को जानने में बेहद मदद कर साबित होगी आप सूच रहोंगे ये पुस्तक लिखने का मकसद क्या रहा या फिरियों के आप ये जानना चाहते होंगे कि आपको इस पुस्तक को क्यो पढ़ना चाहिए मैं कुछ बेग्ग्राउंड में बाते बता देता हूँ आसे लगबर पहाच वर्ष पूर मेरी जिंदगी में भी कुछ समश्या हैं आई जैसा कि आप सभी लोगों की जिंदगी में आता होगा मुझे कुछ लोगों ने धोका दिया कुछ आर्थिक समश्या हैं थी इन समश्याओं ने मुझे जग जोड़ा और तब मैंने जानने की कोशिश की कि आखिर ये सब क्यों और कैसे होता है और वास्तों में जिंदगी क्या है तब मैंने ये तई किया कि समशाओं को, धनाओ को, हताशा को, निराशा को ठीक से समझा जाए और तब मेरा ये कारिया अरम हुआ मैं प्रति दिन इस खुज में लग गया कि आखिर मैं कौन हूँ क्या मैं स्वें में चलता हुआ विचार हूँ क्या मैं भावना हूँ, या फिर मैं कुछ और हूँ बहुत सारी पुस्तके पढ़ी, इंटरनेट पर गया, खोजा और तब इस पुस्तक की शुरुआत हुई, जिसका नाम है स्वें की खुज मुझे लगता है कि कोई भी इनसान खुद की खुज तब ही करना चाता है लेकिन जब मैंने बहुत खोजा तो पाया कि ऐसा नहीं है, वास्तव में जिंदगी आशा और निराशा दोनों से मिलकर बनती है जिंदगी खुशी और गम दोनों से मिलकर बनती है, निराशा और हताशा के समय लोग बहुत घबरा जाते और कुछ लोग तो जिंद्गी से रुकसत होने की सूचने लगते हैं लेकिन वास्ता में हमारा सही माइने में विकास तो इसी कारण आरंब होता है इसलिए मैंने निश्चे किया कि मैं जिंद्गी की बारीकियों और गहनाईयों को समझू और आपके सामने उसे प्रस्तुत करूँ मैं इस अफसर पर विशेश रूप से सभी विध्यार्थियों को अपना शुक्रिया देना चाहता हूँ क्योंकि अगर वो ही ना होते तो ये बुक मैं पहला किसके लिए लिखता हूँ मैं अभी भावकों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं कॉलेज में जो टीजर्स जो मेरे प्रेणा स्त्रोट भी है उन्हें भी धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं विशेश रूप से धन्यवाद देना चाहता हूँ परम पुज्य श्री किरिट भाई जी जो मेरे गुरू है आपकी प्रिणा आपकी विचार कहीं न कहीं मेरे विचारों में समावेशित है मैं यह बताना चाहता हूँ कि यह बुक मैं मुख्य रूप से आठ टॉपिक कवर किये गए पहला विद्यारती वा अभिभावा स्वाम को कैसे पहचाने दूसरा जागरुपता और चेतन्यता को कैसे जाने तीसरा यूग आसन प्रानयम और साथ चकरों को जाने चौथा आईलवेग और हमारा स्वास्त है ताच्वा इतियास वा ब्रमान की कुछ रोचक जानकारिया प्रबंदन और आठ्वा अध्याय इस बुक में है वेद पुरान उपनिशत वा इश्वर को जाने इस पुस्तक की रचना के बाद मैं शुक्रिया देना चाहूंगा प्रभात पॉब्लिकेशन प्रभात पॉब्लिकेशन जो दिल्ली में इस्थित है आपने इस बुक को चुना और प्रकाशित किया मैं उसके लिए आपको धन्यवाद देना चाहता हूं ये बुक कल से यानि रविवार से कॉलेज में उपलब रहेगी और मेरा मानना है कि पेरेंट्स और बच्चों के लिए बहुत मददगार होगी क्योंकि वैसे तो इंसान को अपनी यात्रा खुद ही करनी पड़ती है पर फिर भी मेरा मानना है कि आपको आपकी यात्रा में, आपकी संगर्ज की यात्रा में, आपको आपकी निराशा से उबरने में ये बुग जरूर मदद करेगी, आपको बहुत सारे सवालों का जवाब बहुत असानी से मिल जाएगा, आप सब लोगों को इस बुग के धन्यवाद दन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद शुक्रिया सर हम भी उमीद करेंगे विश्वास है कि आपकी ये किताब आपकी सभी किताबों की तरह एक और सफलता के आयाम चुए इसके बाद मैं गुरू जी से निवेदन करूंगी कि सर हम सभी को कुछ आशिर वचन देख कर हम सभी को अनुगरहित करें जनमा दस्य यतोन वयादितरता स्चार्थे स्वभिग्नस्वराथ तेने ब्रह्मरदाया दिकवये मुहयंतियत सुरया तेजो वारे मुरदाम यथा विनिमयो यत्रत्रि सर्गो मुर्शा दामना स्वेन सदा निरस्टकूकं सत्यम परमदी मही जगदंबा मा सरस्वती के ये पुनित प्रांगन में परिवार सहित आप मात्रू और पित्रू देवों का विशेश दिन जब मना रहे हैं ये संसकार का दियोतक है के बच्चों को हम संपती तो देते हैं साथ साथ में संसकार देना आवश्यक है सहुरत सहीता में विविद प्रकार के दानों का वर्रन आता है इस सहुरत सहीता में सर्वश्ट्रेट ग्यान दान को माना गया है जहां जीवन जीने की सेली हमको मिलती हैं तो शास्त्र ने हमको कहा है कि हर एक जीव को विदिया व्यसनम विदिया प्राप्त करने का व्यसन होना चाहिए और इस प्रकार की पुनित पवित्र जो पाटशाला होती है उनका हर एक मानों के जीवन में एक अनुपम स्थान होता है साथ साथ में हमारे परमभगवदी, राजीव जी, संजीव जी, हमारे मनीश खूब अथाह श्रम, अथाह मेनत, न केवल एक विचाधाराओं को प्रगट करना, अपितू, विशेश रूप से बिटियाओं को पढ़ाना, उनको सिक्षा-दिक्षा देना यह संकल पर कोई-कोई करते हैं, मैं तो उनके पिताश्री जब थे उस समय से मेरा आशिरवाद इन लोगों के पूपर रहा ही है, रहता रहेगा विचाधाराओं के माध्यम में स्वयम की खोज, यह पुस्तक का विमोचन केवल एक पुस्तक के रूप में नहीं है, जो जिग्यासु लोग है, जो प्यासी लोग है, इनके लिए एक कुप के रूप में, उनको परिपूर्णक करे, ऐसा मेरा शुब आशिष है, आपके जी हाजी रहें, अध्यापकोर सब हाजी रहें, मैं विशेश तो ना कहूं क्योंकि आपका कारिय करम एक और मारक के और जा रहा है, एक गुरू के नाते से मेरा आप सब को शुबाशिश है, आपकी मनों कामना सिद्ध हों, और बच्चियां जो हैं, बच्चियों अपने जीव हम स्थान है, वो इस प्रकार की संस्थाओं ने परिपूर्ण किया है, बालको को भी मेरा खुब खुब आशिरवाद, आप सब को मेरा शुबाशिश कलियान है बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी व्यर्थ जीवन के राही होते, दुनिया में हम कुछ ना होते, अगर आपके दिये सबक ना होते मुझे लगता है कि हर गुरु अपने शिश्य को कुछ ऐसी बाते, कुछ ऐसा ग्यान, कुछ ऐसे सबक दे जाता है, जो किताबों में कहीं नहीं मिलता एक बार फिर गुरु जी के लिए, उनके स्वागत में, उनके आशिरवचनों के लिए, तालिया बजा कर हम अभिनंदन करते हैं, नमस्कार करते हैं वेसे स्टूडेंट्स, जिस एनर्जी के साथ हमने कृष्णायम को तयार किया है, मुझे लगता है अब इतक कृष्ण मई होने में समय बाकी है, क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स बड़ी शालींता के साथ बड़ा फंक्शन अटेंड कर रहे हैं, हम ये नहीं कह रहें कि अपनी शालींता भूल जाएं, लेकिन अपनी अवास को खोल कर, जरब ब्रच का माहौल तो आप बनाई सकते हैं, तो राधे कृष्णा, राधे है या नहीं? अवाज नहीं आई? स्टूडेंट्स, आर्यों देर? चलिए, पलके जुका के नमन करें, पलके जुका के नमन करें, मस्तक जुका के वंदना करें, ऐसी नजर दे दे मेरे कानहा, जो बंद होते ही आपका दीदार करें। कृष्ण, एक बहुत नटखट से बच्चे हैं, और इस जगत के समराट भी, एक बासूरी वादक है, तो बहुत अच्छे नृत्यक अलाकार भी, अपने दुश्मनों के लिए भयंकर योधा है, तो गोपियों और ग्वालों के प्यारे भी, एक चतुर राज नेता है, तो म या यशोदा के सामने एक छोटे से अभीनेता भी, महा योगी भी हैं और महा ज्यानी भी हैं, ऐसे अवतार है, जो जीवन के हर रंग को अपने भीतर समाई हुए है, तरुन अवस्था, कृष्ण की तरुन अवस्था से सम्मंदित, कुछ खास जल्कियां और प्रस्तुती लेकर आ रही है, हमारी अगली परफॉर्मेंस, तो हम तब तक मंच पर नहीं बुलाएंगे, जब तक आप तालियों के साथ उन्हें नहीं बुलाएंगे. मैया यशुदा का नटखट कानहा अब तरुन हो गया है, बुरिज का सजीला कानहा अब आती जाती गोपियों की मट्की फोरता है, उनके साथ यमना के तीर पर हास परिहास करता है. गोपियां मा यशोदा को कानहा की शिकायत करती है पर कृष्ण तो फिर मनमुहना है उनकी मुहक मुस्कान देखकर समस्त गोकुलवासी धन्य हो गए है कानहा की अठखेलिया और मनमुहक मुस्कान राधा का सुकून छीन लेती है रूठने मनाने का ये सलसला ब्रिज के गलियों में आज भी कायम है आईए आनंद लेते हैं अपनी मुर्ली से सब को वश्मे करने वाले मुर्ली धर कृष्ण की अठखेलियों का और चलते हैं यमनो की तीर पर अटक अटक जट फट पन घट पर चटक मटक एक नार नवेली गोरी गोरी गॉलनक छोरी चली चोरी छोरी मुख मुरी मुस्काय अलवेली कंकरी गली में मारी कंकरी कनई यह बपरी पाद की खेली भरी पिछकारी मारी भरररररररर भोली परिहारी भोली आया होली का त्यों हार उड़े रंग की बोचार तु है नार नख्रेदार मत वाली रे आज मीती लगे है तेरी गाली रे वो है रंगीला शेल छबीला वो है नतगट वो चमना तटड़ खेले रगाए मुल्ली बचाए काफ्यों के सन रास रचाए मुल्ली बचया रास रचया शाम सलोना है हो जो है अलबेला मदनेना वाला जिसकी दिवानी प्रिज की हर वाला वो किसना है मदन में जुकन है या किसे को पीस मिले कभी मुस्काई कभी छेडे कभी बात करे राधा केसे न जले राधा केसे न जले मधुबन में भले काना किसी को पीस मिले और में तो राधा के ही प्रेवर के हैं भूल खिले किसलिए राधा जले इसलिए राधा जले दिन सुचे समझे इसलिए राधा जले इसलिए राधा जले राधा जले देरम यहाँ खरी राधा जले जले राधा तुचे समझे इसली दौने कालष revenue मुचे समें ही एजिए और फेट पीजिए गन शीवादा राव शान, भादा वादा बाल्ट गन शीजिए तेश पादा जो चाहं के शीजिए मिलनुन o क्तर सक्थर पादा, भादा बाल्ट इस पीजिए पादा घुँ अयुद खादा, शार गजए रशा रहाय है फ्ट हुआ दोई पूलि कोरा दोगClicky में कोरा है शोई झाल street, में सावे टिन जोई गजू एोग Vए जोग मोग वोग लुगयां! Samad jושallach! Samad jūsot! He anandu man jūsot! He hoonu lai kyi! He anandu man jūsot! He hoonu lai kyi! He anandu man jūsot! He kriy ala lakyi! में आनन्द बड़ शोदा लालकी कर दोदा लालकी कर दोदा, वशा लालकी कर दोदा बड़ जाण बड़ एचे एतना। कर दोदा लालकी दोदान कर दोदा य Нद és बोल बाके बिहारी लाल की जै जो दोड़ दोड़ कर भी नहीं मिलती वो संसार की तृष्णा है अजी आतक जैकारा पहुँच चुका है आपका जो दोड़ दोड़ कर भी नहीं मिलती वो संसार की तृष्णा है जो बिन दोड़े प्रेम से मिल जाए वो ही तो राधा का कृष्णा है है या नहीं आवाज नहीं आई भई देखो कृष्ण और राधा मही होने के लिए अपने अंदर एनरजी बरकरार रखिए जरा एक बार दोनों हाथों को उपर कर दीजे जिसे जगराते में जाते ना हाथ उठा कर एक बार तालिया बजा दीजे बस नहीं जी इस चीज में हमारे गैस्ट और बियानी परिवार को भी कोई रिलेकसेशन नहीं है एक बार हाथ उपर करके तालिया बजा दीजे बिल्कुल चलिए इसके बाद मैं रिक्वेस्ट करूंगी डॉक्टर आजीव जैंजी सरसे वाइस चांसलर युनिवर्सिटी आफ राजस्तान की वो मंच पर आए और हमें स्टूडेंट्स को फाकल्टीज को कुछ आपके आशिरवचन देकर हम सभी को हमें गाइडेंस प्रदान करें जोरदार तालियों के साथ सरकार स्वागत करें बियानी परिवार और बियानी कॉलेज द्वारा आज जो ये आयोजित एन्वल फंक्शन में हमारे जो चीफ गेस थे जो भी कैबिनेट मिनिस्टर वो प्रस्तान कर गए हैं संजे जी बियानी, राजीव जी बियानी और तीस रेकन सुशील जी बियानी मनीज जी बियानी और मुख्यते इनकी माताश्री तदा हमारे विश्विध्याले से आयोए प्रोफेसर ओपी शर्मा जी और अन्नी कैस्ट मैं सबसे पहले तो मैं सबसे पहले तो धन्यवाद देना चाहूंगा कि एक अच्छे प्रोग्राम में मेरे को यह आमंत्रित किया मुख्य बात तो यह है कि दो साल तक करोना रहा और दो साल तक सारे इस तरह के सांस्कृतिक प्रोग्रेम एक तरह से बंद रहे तो एक खुशी का अउसर है कि सब लोग वापस से हम इस तरह से आगे बढ़ रहे है बच्चों छात्राओं खास बात यह है कि कॉलेज की लाइफ तीन साल होती है क्योंकि इसके बाद डिफरेंट स्टेडीज के लिए अलग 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 जगे चले जाते हैं उन में से दो साल तो करोना में चले गए तो आपके लिए तो ले दे करके यह एक ही साल है तो मैं चाहूंगा कि इसको बहुत अच्छे तरीके से उस्सा के साथ कॉलेज प्रशाशन के साथ मिलकर इस काम को आगे बढ़ाएं अभी थोड़े देर पहले यहीं के जो अपने रजीब यानी जी है उन्होंने भी पावर की बात की थी तो मसल पावर, मनी पावर और तीसरा नौलेज पावर हम दोनों पहले पावरों की तो बात नहीं करेंगे यहां पर शिक्षा के मंदिर में पर जो तीसरा पावर नौलेज पावर है तो बच्चों वो नौलेज पावर हम अपनी किताबों से अपने गुरुओं से इन से तो प्रात करते ही हैं इसके अंदर सही निखार लाने के लिए हमको इसी तरह के जिसे हम personality development कहते हैं, motivation कहते हैं वो इन सब तरह के सांस्कृतिक प्रोग्रामों के माध्यम से और उस्साव वर्दक क्या कहते हैं, एक प्रकार से लेक्चर सुन करके हम अपने आपके जीवन को आगे बढ़ाते हैं मैं इस अवसर पर बहुत सारी बाते कह सकता हूँ पर मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा बात दिगे पर एक अपनी आखरी बात कहके समात करता हूँ जो कि यदि अपने जीवन में सफल होना है तो हमें हमेशा समाच के सामने अपने परिवार के सामने अपने समुदाए के रूप में अपने भारत के लिए हमेशा एक दूसरे के लिए अवेलिबल रहना होगा और यदि हमको वास्तों में सफलता परात करनी है तो हमारे को अपना behavior वो ऐसा रखना पड़ेगा क्योंकि बहुत जैसे पहले भी बताया गया कि यदि मनी जदा आ जाती है तो आदमी में गमंड आ जाता और गमंड वाला विक्ति कभी भी जीवन में सफल नहीं हो पाता है तो behavior is the important and third that is the most important that is the commitment हमें अपना commitment रखना है हम यहां से पढ़ करके मुझे बताया गया है कि यहां से लड़कियां बहुत बड़े-बड़े आयामों पर पहुंची है और मैं चाहूंगा इस commitment के माध्यम से यह विद्याले महाँविद्याले और जो कि अविश्यविद्याले बनने जा रहा है वो बहुत सफलता हैं चुमें और बहुत आगे बढ़ें अन्त में फिर सारे परिवार को माताश्री को और साथ में जो सारे बच्चे हैं चुकि मेर से ज़्यादा सुनने ज़्यादा आपको उस्वा ये रहेगा कि आपके अच्छे-च्छे प्रोग्राम हो, मैं उसमें और मिखने नहीं बनना चाहता, प्रोग्राम बहुत अच्छे कराए, मुझे बुलाया, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद है। इसके बाद हम बढ़ रहे हैं रास की तरफ। कृष्ण काना कानूरा लल्ला, किस-किस नाम से पुकारो तुम्हें, जब-जब जिक्र, ब्रच और रास का हो, तुम्हारी अदाओं पर सिमट जाती हूँ मैं। अब कृष्ण रास हो और कृष्ण की अदाएं ना हो। राधा की एट खेलिया ना हो, ये कैसे हो सकता है। तो चले ब्रच के रास में। ये कैसी गोपी और गौले हैं जिनकी आवाजे ही नहीं आती। वहां तो बासूरी की धुन सुनकर गाएं भी बहार निकल जाती थी। और हमारी गोपियां बड़ी चुप-चाप है। तो कृष्ण राधा के रास को देखने के लिए तयार है। तयार है। रास रचा दे। तालिया बजा दे। तो बजा दीजी एक बार अच्छी वाली तालिया। और मंजीरों की जनकार के साथ ब्रिज में हुली का आनंद लिया जाता है। और ऐसा क्यों न हो। क्योंकि स्वयन कृष्ण अप्नी प्यारी राधिका के साथ खुली खेलनें जो आते हैं। तो आईए इन मतवालों के संग हम भी रगों की मस्ती में डूब जाते हैं। क्योंकि प्रेम में कोई वियोग नहीं होता। प्रेम ही अंतिम योग है। अंतिम मिलन है। क्योंकि अ में facedश हो। हुआँने कि में लाधिका के संगा ूभता स갈्टाद से गिए ही हाग जिसकी बासूरी की धुन पर नाचता मोर है जिसके आने से गलियों में मच जाता शोर है गोपियां भाग कर आती है कहती है यशोदा से ये तेरा नटकट काना तो माखन चोर है ये तो हम सभी जानते हैं कि ये माखन चोर गलियों में जा जाके सब को परिशान करता था और गोपियां जितना परिशान होती थी उतना ही लाड़ भी रखती थी अपने कानूडा पर तो चलिए एक प्यारी सी परफोर्मेंस उस राधा और कृष्ण की नठकट अदाओं के उपर आपके लिए तयार है कभी काना अपने आपको सुप्रीम समझते हैं तो कभी राधा अपने आपको सुपीरियर कहती है लेकिन ये कृष्ण भी जानते हैं कि राधा सब कुछ है और ये राधा भी जानती है कि कृष्ण के बिना कुछ भी नहीं है तालियों की गड़गडा हट में कमी हो गई तो टेक्निकल हिसाब भी थोड़ा तेरा मेरा हो गया तालियां बज जाएंगी रास अपने आप चल जाएगा बजा दीजे बजा दीजे पिलो बंब जाएगे चंग बंबंबंब पिलो बंब जाएगे चंग यार लिएक अधम इवार रहोलिया में उडर गुलार तईयार मंघे डड़ सहा खोल्या में उडर गुलार तईयोन मंघे तर्शे होलिया मा उड़े गुलाल गयोर मंगे तरसे मारी मंगे तर छुड़ला वाली खड़िया वालोर नवा गयोर मंगे तरसे खड़िया मा उड़े गुलाल गयोर मंगे तरसे होलिया मा उड़े गुलाल गयोर मंगे तरसे होलिया मंगे तरसे पुलाल गयोर मंगे तरसे मुझा वादर नवाद कैयोर मंगे दर से हुलिया में उड़े गुलाद कैयोर मंगे दर से मुझा वाद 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 कैयोर मंगे दर से पीचे भागेरे नवाँ सेयर मंगेदर से वलिया में उडरे खुलाँ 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 सेयर मंगेदर से वलिया मंगेदर सेयर मंगेदर से वलिया में उडरे खुलाँ सेयर मंगेदर से क्या बाद है, बडी खुबसूरक परफॉर्मेंस, इसके बाद हम बड़ते हैं, प्राइज दिस्टिबूशन की तरफ. Biyani group is here to empower women to exercise their God-given full potential. It undertake and promote women's economic empowerment and gender equality. Here at Biyani, we not only value the knowledge, but we also nurture the intellectual capacities for the comprehensive development of our students. Now it is time once again to acknowledge the talent and intelligence of our brimming students. It's time for the prize distribution ceremony and for the prize distribution ceremony, I would like to call on the dais our very respected guest, Dr. O.P. Sharmaji, Dr. Shashikan Sharmaji and all the dignitaries to please be present on the stage for the prize distribution ceremony. And first of all, I would like to call on the stage the students from IT department. Please be ready. As the first rank holder in 2019-20, we are having Suprita Bhutani from MCA, 4th Sam, Kritika Veshnavi from BCA, 3rd year. Students, Taliyah, watch the motivation for your students. It is very important for students. As a first rank holder, the student who has secured first rank in 2020-21, their name is Reema Chaudhary from MCA, 4th Sam, 6th Sam, sorry. Nidhi Sharma from BCA, 3rd year, Akanksha Kumawat, BCA, 2nd year. Students who has secured second position in 2019-20 are Jyoti Kumawat from MCA, 6th Sam, Kushbu Bhati from BCA, 3rd year. Next, please be in the line. Second rank holders from 2020-21 are Namrata Sharma from MCA, 6th Sam, Mehak Rastogi from BCA, 3rd year, and Tanu Garg from BCA, 2nd year. We are going to start the price distribution ceremony of Commerce and Management Department as well. So, students, please be ready. As a first rank holder in 2020, we have Kushbu Jhangit from BCA, 2nd year, Payal Tawar from BCA, 3rd year, Sakshima Agrawal from BCA, 2rd year, and from BCA, 3rd year, I will request to the price distribution ceremony for the price distribution ceremony. Next, I would like to invite the student Neelam Ashwini, who has secured first position in BBA, 3rd year, Dikshah from BBA, 3rd year, Monica Babani from MBA. Ranked first holders in 2021 are Shalini Pandit from BCA, 2nd year, Kushbu Jhangit from BCA, 3rd year, Akshita Bansal from BCA, 2nd year, Shabana Khan from BCA, 3rd year, Smita Mishra from BBA, 2nd year, Bhannupriya Rathi from BCA, 3rd year, Kritika Kulshreshth from MBA, and Ayushi Goyal from MBA, Part 1. As a second rank holder in 2020, we are having Aastha Varma from BCA, Part 2, Ankita Kumari from BCA, Part 3, Shabana Khan from BCA, Part 2, Shivani Jain from BCOM, Part 3, Honours, Bhannupriya Rathi from BBA, Part 2, Aditi Agrawal from BBA, Part 3, Deepika Parwani from MBA. Hope all the students are queued already. Now I am going to announce the names of merit list holder in 2021, who has secured second rank in their classes. Jigyasa Chaudhary from BCOM, Part 2, Varsha Jhavar from BCOM, Part 3, Madhu Pandey from BCOM, Part 3, Honours, Jumar Maheshwari from BBA, 2nd year, Neelam Ashwani from BBA, Part 3, Chanchal Agrawal from MBA, and Simran Agrawal from MBA, Part 1. Next, we are going to have the students from Social Science Department. So please be ready. I am going to announce the name of first rank holders from Social Science Department. and they are Neha Shekhawat from BBA, 4th year, Shruti Soni from BBA, 2nd year, Amara Saqib from BBA, 3rd year, Gargi Chaudhary from BBA, 2nd year, and Vishakhah Chaudhary from Fashion Designing, 2nd year, Shaheen Khan, Fashion Designing, 1st year, Anushka Sharma, BJMC, Part 1, Kushi Dubey from BJMC, Part 2, Aranya Lakshmi Shekhawat from BA, Part 3, Bharti Soni from BA, Part 2. We'll be right back. First, we'll be right back. We'll be right back. Now, let's get started, and we'll be right back. Now, let's get started, and then, we wish all our students a bright future next are the first ring holder from batch 2020-21 and their names are Priyanka Soni from BVA part 3 Tannu Singh from BVA part 2 Manisha Kavar from BA part 3 and Komal Saini from BA part 2 now I'm going to announce the names of second rank holder from batch 2019-20 and their names are Yashruti Singh Khangaroth from BVA part 4 Priyanka Soni from BVA part 2 Simran Khan from fashion designing part 2 Aarti Sharma from fashion designing first year Vishakhat from BJMC first year Mansi Adikari from BJMC second year Aastha from BA part 2 and Muskaan Taylor from BA part 3 students from batch 2020-21 are requested to be cute and I'm going to announce their names and first of all I would like to invite Angela Shetty from BVA part 3 then Bandana Soni from BVA part 2 Aastha from BA part 3 and Diksha Sharma BA part 2 you are requested to be cute please next I'm going to announce the names of the students from BSC nursing who secured first rank in 2020-20 next I'm going to announce the names of the students from BSC nursing who secured first rank in 2020-20 the students are requested to be cute and their names are Sarita Mahavar from BSC nursing part 4 Priyanka Priya Chohan from BSC nursing part 2 Avni from BSC nursing part 1 Lalita from GNM third year Priyanka Chohan from GNM second year Sophia from GNM first year and Jashun Preet from BSC nursing part 3 DJ Ramraj now students securing first rank in the batch 2021 are Pooja Yadav from BSC nursing fourth year Priya Chohan from BSC nursing third year Ramwa Bhati from BSC nursing second year Kanchan Yadav from BSC nursing first year and Abhilasha Lakwal from GNM first year guys a huge round of applause for our rank holders now I'm going to announce the second rank holders now the names from the batch 2020 and they are Sharmila Yadav from BSC nursing fourth year Pooja Yadav from BSC nursing third year Nivedita Yadav Rawat from BSC nursing second year Aman Rathar from BSC nursing first year Suman Chaudhary from GNM third year Deeksha Kumari from GNM second year Sonam Kumari from GNM first year and Meenakshi Gaur from GNM first year Sonam Kажи is a hoja Sonam K vérini is a hoja Sonam Kauri is a hoja Sonam Kauri is a hoja Sonam Kauri is a hoja दोस्तों के लिए जोडार तालिया बजा दीजे क्योंकि ये वो बचे हैं जिन्होंने साल बर महलत की अकेडमिक्स में और फर्स और सेकेंड रेंक सिक्योर करी है तो एक बार जोडार तालिया ये थे हमारे अकेडमिक्स में बहुत अच्छा पर्फॉर्म करने वाले बचे इसके अलवा बेसि नर्सिंग से हमारे पाच में ऐसे श्टूड़न्स भी है जिनकी अटैंडेंज 100% रही है यानि की साल में जब जब कॉलेज लगाया है ये बच्चे यहां आए है और इन्हें भी हम लोग होसला अफजाई करना शाहेंगे मैम और सरके थू प्राइज दिलवा करके तो इनके नाम है Kavita Kumari from BSc Nursing First Year and Vijeta from BSc Nursing First Year Huge round of applause for all our students Thank you ma'am, Thank you students में प्रोग्राम को आगे बढाने से पहले सिर्फ दो बाते कहूँगी आप लोग सभी शादियों में गए है सबी शादियों में गए है तो सबसे पहली बात तो इस annual function को शादी की तरह मत बनाईए क्योंकि शादी में सिर्फ उन लोगों को इंटरस्ट होता है जिनकी शादी होती है बाकी सब तो बटर पनीर की सबजी खाने जाते है ना तो यहाँ पर भी सिर्फ वो इंटरस्टेट मत रहे हैं जिनको यहाँ प्राइज मिल रहा है या उनके पेरेंट्स हम सब बियानी परिवार का हिस्सा है यह जो प्राइज ले रहे हैं वो भी हमारे और हम भी इनके हैं अब बजाईए तालिया और दूसरी बार हमने जो यहाँ थीम रखी है कृष्णायन यह डारेक्टर सर का चेर्मिन सर का मनीश सर का यह विजन था कि इस बार की थीम कृष्ण मही रखते है पहली बार में जरूर ऐसा लगा यह एन्वल फंक्शन और कृष्ण थीम बट एक्चुली जब आप फंक्शन से बाहर जाएंगे तब आप राधे और कृष्ण मही ना हो जाएं तो हमारा नाम बदल दीजेगा लेकिन उसके लिए कृष्ण रस को एब्जॉब करने के लिए कृष्ण रस को लेने के लिए भी एक शमता चाहिए और उस शमता के लिए कुछ नहीं चाहिए सिर्फ मस्ती चाहिए तो अगर मस्ती में नहीं होगी तो किस बात का फंक्शन मस्ती के लिए तयार हो अभी में मज़ा नहीं आए मस्ती के लिए तयार हो कृष्ण मही बनने के लिए तयार हो जरा जोरदार आवाज निका लीजिए Yes or No चलिए Good इसके बाद मैं शुक्रिया आदा करना चाहूंगी कुछ हमारे sponsors का जिन्होंने इस function को बहुत successfully complete करने में हमारी help की इसलिए our special thanks and gratitude to our sponsors Get raised Mr. Nishank Agrawal Sir Mr. Yeshpornik Sir Mr. Mahesh Vashnav Sir Mr. PLEASE एक बार खड़े होच जाएं ताकि हम सभी तालिया बजा कर आपका स्वागत कर सके Thank you sir please जोरदार तालिया Sir आप प्लीज हमारी स्टेज पर आएं यहां ताकि हम आपका स्वागत कर सके Student these are our special sponsors Please let's clap for now Let's go झाल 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 प्रोग्राम के लिए इसलिए आपकी तालिया प्लीज कमी मत रखे आटकी अझाल आरो झाल कि अपयों प्रतीक थेस्थेला में स्थे सब्सकार कर एक अंग। अपयों कि तो थांग VLCC and AgroLife for sponsorship. So, thank you Mr. Chirag Agrawal Sir and of course Home Gen Dwellers. मैं आप सभी का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहूंगी इस इवेंट को और भी सक्सेस्फुल बनाने के लिए. दोस्तो, जैसा कि हम सभी को पता है, in past few years we have faced several challenges, ups and downs. We all know that COVID-19 pandemic has been instrumental in disrupting the lives of people across the globe. Students in higher education have faced unprecedented challenges at the beginning and in the continuity of this outbreak. But, Biyani group of colleges always stood tall facing the challenges and overcoming all the adversities. John Maxwell once said, a leader is the one who knows the way, goes the way and shows the way. As we have moved toward the conclusion of the year, here is the reflection of our achievements for the session 2021 and 2022. I feel privileged to invite respected Dr. Neha Pandey Ma'am, principal of Biyani Girls College to present annual report in detail. So please, with a huge round of applause, welcome Principal Neha Pandey Ma'am on stage. Namaskar, a very good evening to respected Chairman Sir, Director Sir, Chairperson Ma'am, and all the dignitaries who are present here and I feel honor and privileged to present the annual report of last session. पुर्षकुण नहिता विस्वादी में, अपन्हां के रिखने अव्ध के टुर्श का रहा है अप पुर्पिन हम सब लिखने रहा है कि कैसे इस कॉलेट की शुरुआत हुई, और अब कहां तक बुलन्दियों को पहुच चुका हैं, प्राप्त किया हैं. तो सबसे पहले, रखो, अब ही जैसा आप सब ने देखा कि बरम पूजी किरीट भाई साथ भाई जी यहाँ पर थे और यह कॉलेज का जो फाउंडेशन स्टोन था उन्ही के हातों रखा गया और यह सपना देखा था कॉलेज का श्री जुगल किशोर भियानी जी ने और उनके आशीरवाद से और मेहनत से यह कॉलेज आज अपनी बॉलंदियों को चूचुका है जो एक्षिन एक याज्वे एक बड़ घिए कोडियों अपट प्रेखे लुड़ जoda कोडिम के जो लिए जैडिका जूड़ है। and we have three campus which are working first campus is the Biani Girls College where we all are sitting another campus is at Kalward which is a co-ed campus and the third campus is at Champapura on Kalward Jobne Road and this is also a co-ed campus and this is something in brief that I'm telling that we are 15 institutions under the umbrella of Biani Group of Colleges and we have more than 50 courses, 8 skilled courses and more than 132 acres of lush green land and in sab ki shubha tabi bharhti hai because humare paas 6,000 se bhi jyadha students hai joh is prangan ki bilkul jahan hai aur naya ayam is mein aya radio selfie station joh humne shuru kiya 90.8 FM pe jab aap tune karenge to Biani Group of Colleges ka community radio aap sun sakti hain Biani Group of Colleges ki shuruwaat Biani Girls College se hui ti 2005 mein and now we are having 15 colleges which are imparting education in nursing, law, education, integrated education, physical education, yoga and naturopathy, management, IT and various fields. The new courses which have been introduced last year are B.A.D. and M.A.D. integrated program. This was the course which we started new last year. I request the IT team to play the video. Yeah, so these are some of the glimpses of that you can see here. and we also started with physical education that is bachelor of physical education and I request the IT team to play the video here. I mean I really would like to congratulate the whole team of B.P.A.D. which is led by Pavitra sir and Rajinder Singh sir. The next course that we started was L.L.M. program in our Kalward campus. It is also a co-ed program. And next we have PG diploma in yoga and naturopathy. And the best thing that we have is the morning assembly and after the morning assembly the students can be seen doing the yoga. और ये ही fitness का राज है बयानी कॉलेज की गर्ल्स का कि वो नित्य प्रत्य दिन यूगा को जीवन में अपना चुकी हैं. These are some of the recognitions like we have been recognized by All India Council for Technical Education. We are having affiliations from University of Rajasthan, Rajasthan University of Health Sciences. We have affiliation from Rajasthan Technical University quota and also the major approvals have been given by Bar Council of India, Pharmacy Council of India and all the required affiliations are with the college. The big achievement for college was when it was accredited by NAC as A-grade college and you can count colleges on fingertips which have been accredited as A-grade in Rajasthan and I am proudly saying that Biyani Girls College is having A-grade since last 7 years. The certificate of excellence was also awarded to Biyani Institute of Science and Management where both our MBA and MC program have been categorized in A-category and we are among the top 3 colleges in Rajasthan. Things can be possible only when we have the national and international collaborations because the aim of education is to get a good placement or to be an entrepreneur. For that we have very good MOUs with Japan Advanced Institute of Science and Technology, Saitama University, Akita Prefectural University, Kyushu University, Apply Board Institution, ILP Overseas and also the IC Company Secretary Institute in India, CKS Solutions, Shine. And I mean the list is very very long and these are all the organizations where our students are being placed regularly and the students are going international also. Till now 82 students have visited Japan from India and 65 students have come from Japan to India in our campus and we can see some of the glimpses on the presentation here. The college also achieved a very big great you know prize I would say Leelawati Empowerment Award, Women Empowerment Award is given by Government of India, All India Council for Technical Education and Biyani Girls College received this award last year for its services in women empowerment. And the area of empowerment was women health for which we worked continuously for 2-3 years and then this award was given to us. In the photograph you can see the AICTE chairman giving the awards. We also received the grant for NAC and 1,75,000, 1,75,000, 1,75,000, 1,75,000, 1,75,000, 1,75,000 LAC ICSSR for organizing the national seminar. We also got the grants, the education department also got the grants for more than 3 lakh rupees. the faculties over here are also continuously upgrading themselves where we can see that Dr. Devika Agrawal, Dr. Smriti have been qualified for postdoc PDF and Dr. Shipra also was there from the education department Mr. Mukul Sharma qualified JRF, Ranjana Parikh, Raju Pansari, Neelam Kumari qualified NET and Sonam Yadav got the enrollment in PhD in material science in New Mexico University at USA. At international level we can see Vanshita Sharma, she has got 100% MEC scholarship, Neha Arvind has been placed in Japan, we can see Supriya Bhutani, she has also been placed in Japan in Vail Group and these girls have gone on very high packages. At national level Archana Chaudhary was a student of MSc over here, she has been among the toppers of RAS, 65th rank she had got and Riffa Khan recently qualified NET and her rank is 56th among all India and the student entrepreneur is Varsha Jangid who has been a student of fashion designing and she has been doing extremely well right from the days when she had joined the college. And I'd like to play the video of Vanshita Sharma. From Toyama Prefectural University in Japan and a very prestigious scholarship which is given by government in Japan which is known as MEC scholarship for the international students in Japan. And I want to to thank Vyani girls college for giving me this opportunity and in Vyani girls college there are Japanese language courses which given me an exposure to study in Japan and fulfill my dreams and I want to thank everyone for this opportunity. Thank you. Now we have Sonam Yadav who has been pursuing PhD in USA. She has also sent a short video. I am Sonam Yadav. Currently I am used to a student at New Mexico State University in USA. My journey in Vyani girls college started when I joined the college as a student and then ended up being a faculty. I have achieved a lot when I entered the college. Not only the best education but also it helped me enhancing my personality which is beneficial for me. And the third student we have here is Neha Arvind. She has graduated in BSc Nursing from here and Neha Arvind was taking continuously the Japanese classes for because of which she was able to qualify for technical internship training program in well group. That means she is going to earn much more than what her classmates are going to earn. She is the first student who will be going in TITP to Japan and her flight is probably on 6th of April. After 4-5 days she is going to fly and I would like to thank Professor Manish Biyani sir who has been the instrumental in making this happen for her and she has been very very thankful to the college. I would like the IT team to play the video please. My name is Neha Arvind and I have completed my PhD nursing from Vyani group of colleges. I would like to say thank you to all members of Vyani group of colleges because this college provided me best education and also helped me in finding best job in Japan. I have selected in the ITP program as a healthcare worker in Japan. And especially thank you to Manish Biyani sir for providing me this best opportunity. Thank you to all. Hello everyone. My name is Neha Arvind and I have completed my PhD nursing from Vyani group of colleges. Hello everyone. My name is Neha Arvind and I have completed my PhD nursing. This app can download all students on mobile and online classes. There are many video lectures and classes available in it. And children can choose a course from their own. If children are in MSE, what courses are in MSE, if children are in MSE, if children are in MSE, they can select BSE courses. And they can study all of them in the house. So this is a new thing that we developed Guru KPO Plus app during the Covid times and before the new session was started we had already launched this particular app. Today I am going to tell you how you can install the Guru KPO Plus app on your phone. You can install the Google Play Store. So let's go to your Android phone. You have to open the Google Play Store in your phone and go to Google Play Store and go to Google Play Store and go to Google Play Store and go to exactly type it. Guru KPO Plus. If you are using this spelling, you will search this app. Then you will have to show this app in the top of Biyani Group. So from this app, you will feel that this is how it works. During the Covid also we were able to produce the excellent results of the students because we did not stay back. We had the various tools to equip the students with the best of the best knowledge and skills. And therefore we had best results during the Covid times also and we had eight university toppers. In 2020 there were six gold medalists and in 2021 there were two girls who were the gold medalists and they had received the honors on the stage few minutes back. The institutional scholarships that have been given to the college students, these are the scholarships where the students need the financial help from the college. And I am happy to announce that one crore 32 lakhs of scholarships were given to more than 470 students during this last session. And the gold medalist said she had already come Purwa Gautam from education department for scoring 86%. We must congratulate her and give her a big round of applause. And the second topper, the gold medalist was Bhumika Shikhawat. She is having 84%. That's a huge percentage for anybody to score. And this year's final year results have been announced and I am sure we will be having the merit holders again. The TR has not come, some students have applied for the REVAL. That is why we are not able to announce. But I am sure next year there will be at least eight to ten people who will be getting the gold medal. Another area of focus for the Bhyani group of colleges has been the research activities. And it is led by Professor Manish Bhyani sir who is the Director for Research and Development. Although he is staying many, many kilometers away but he makes himself available to all the research students every Saturday. Sir has off on Saturday in Japan but he takes a complete meeting with the students and because of that we are able to develop many, many research initiatives here. As you can see the RNA test for COVID-19 has been very recently developed. Rapid kit test was developed for infectious diseases like swine flu etc. Sensing in briefcase is another development of our research department. Then portable health clinic, diabetes, rapid test kit and five minute gel electrophoresis device. And the outcome of research of Bhyani group of colleges has been Bhyani bio solutions. And Bhyani bio solution is a registered private limited company now. And it has got a funding of 66 lakhs of rupees under major research and development project from Biraq. And that was a very big achievement last year when we received this. I must, everybody need to give a huge round of applause for this. And many, many congratulations to Professor Manish Bhyani sir and team. Dr. Tarun, Dr. Vishnu and many students who are here. Another research achievement at Bhyani was 15 minute PCR for COVID-19 using RECA technology. For which financial aid of 4.2 crore by Japan Ministry of Health and technology support by BioSeed Corporation to establish new PCR system in India. It has been received by BioSeeds in Japan. So it is also a very big achievement for all of us. And we had seen a lot of videos and the newspaper prints that this was given a wide coverage in Japan. Here you can see the photographs and some video of this coverage. I just got a lot of of people in the middle of this, as you'll be reading the other ones. but it is also a big history for the program in Japan. So, when it comes to the research that we have seen as a large research problem. I can see that if we go through the research and it has the same metadata. Do you see the! The whole research lab I am? And the whole research lab I have studied in Japan in Japan. And the research lab I have studied the background and the whole research lab I have studied as well as I was the visual lab. So I am going to make my university research lab. as you can see most of the sanitizers which are available in market are having alcohol but our college took the initiative immediately after kovid was announced we developed a rose aqua alcohol-free sanitizer and the technology has been shown in the slide here and this was and this was very well accepted in the market also because there are many temples and other worship places who do not like to use alcohol sanitizer therefore the alcohol free sanitizer which was developed by the any group of colleges was very well established in the market and is being used and we are having three kinds of packings one for the pocket that you can see in red green yellow and pink color and there is a bottled one also and for the large industry need that a big packaging is available and 99.9% disinfection of bacteria virus and fungi etc can be created with this biani bio solutions is the outcome of the research department of biani group of colleges where we are working for health care for everyone and they have come up with many many solutions we at home it's easy to keep your hands safe from germs using soap and water away from home use alcohol free aqua hand sanitizer based on japanese technology now also in four fragrances lemon curse rose and center keep your skin soft and smooth and protects skin from infection antibacterial and antifungal biani bio solutions for more info 8000 481 361 now the student development faculty development is very necessary and for that we have been having international conference every year and this year the conference was based on recreating higher education in the post pandemic world and this is a challenge that the whole world is facing and in this the participants from more than 13 countries were there and their outstation participants were 22 and there were more than 65 talks which were organized during this and the event was organized in december in online mode for faculty development programs continuously dr sanjay biani sir has been working very hard and he organizes faculty development program under the umbrella called chanakya and in which we had many fdps like how to publish research papers in ugc recognized journals seminar organized on health and biomedical waste cyber security self-defense workshop was organized with the help of jaipur police then guest lectures then how to write research papers guest lecture was also organized by a very good leading fashion designer heyman tamwani and for job opportunities in japan we have been continuously organizing faculty development programs and workshops as well for student orientation program we are having many functions under the umbrella called urja in which the focus is on the personality development of a student communication skills and changing the personality entirely by 360 degrees so when our college starts 15 days are given for faculty for student orientation program which is led by professor sanjay biani so and for the whole so for the complete development of the students we are having 18 biani clubs where we have club from music health mathematics fashion dance nature you name it and there is a club of students which is working continuously and the students keep doing lots and lots of activities indoor and outdoor of their interest so that the students can you know develop themselves apart from the academics also because just with the bookish knowledge they will not be able to get placed or they will not become the entrepreneur so these clubs help them groom their personalities and this is a song which has been developed by biani music club the call the song has been sung by the student and and the action the video has been made by the students only i'd like the it team to play please and this is it यह अभी थोड़ा साही में सुनाओंगी क्योंकि इन बच्चों की लाइफ पर्फॉर्मेंस भी आपर होने वाली तो थोड़ा सा संस्पेंस वहां पर बना रहे क्योंकि बच्चे जब आते हैं अड्मिरीशन पूछ नहीं तो सबसे पहले यह पूछ थे कि डिग्री तीन साल में स्कुम्परीट हो जाएगी उसके पाद प्लेस्मेंट क्या होगा you know they are really not bothered they want to know what the placements are and my placement cell has been doing extremely well because many students most of the students already have two placements in their hand before they are passing out and feather in the cap was when Diksha Sharma was given a package of more than 10 lakh rupees by by Jews students have been placed with HDFC ICICI Flipkart ehcc Axis Bank shall be dear light so these are the major leading companies where the students have got already got the placements the 172 students have become from placements in their hands and they were already joined and 12 students have become entrepreneurs so that is a big achievement because you know the girl this is this shows the girl part the women empowerment here during this academic session in spite of pandemic and other things we did not stop here we signed more MOUs for making students aware with the you are giving them major opportunities for internships trainings and placements regular faculty development programs regular student exchange programs for which we signed the MOUs with overseas edu world international ck solutions traditional export corporation cks hospital shine projects gtt foundation bila finsov etc and industrial visits are regularly organized with for the students because there are some things which they need and the practicality they can learn only when they go to the industry so we went the we took the students to leher footwear somani industry some culp international handicrafts cks solutions visit was organized to chaipu literature festival and bhamasha techno park we've signed mou with rajasthan department rajasthan government it department also for making the students the entrepreneurs where the students the incubation will be given by the rajasthan government it department and students can learn and they have this facility free of course from the government of rajasthan the achievement in sports of our bph students has been that they have won gold medals as as in the west zone kanika singh rajava jan janak rani then miss jungle miss puja chopra puja chopra has won in in basketball handball the other activities which we have been organized as the extension activities is nss activity we have two units of nss activity in bianni girls college so regularly we have been organizing many programs where students can learn sympathy empathy sharing and togetherness for which we organize many blood donation camps clothes distribution in kachibastis female run at jawahar circle was organized mass distribution was done during the kovid days free vaccination camp road safety awareness programs were organized right through the two years that were that we have spent in kovid and these are some of the future projects that we have and i'm happy to announce that the campus in which we are sitting here this is a four-floor campus now is going to be seven floor we have the approvals from government of rajasthan and another campus we'll be having bianni ayurvedic medical college very soon in our champapura campus and bianni veterinary and bianni university at third campus which is in khalward and with this i'd like to conclude my presentation thank you for a very patient hearing thank you so much thank you very much ma'am it was a reflection of the last year about what we achieved what we given what we felt and what we shared and we and we pray to god with this coming year we achieve all the success and help our students to achieve their dreams now let's go to the next step now let's go to the next step to the next step सुनत द्वनी भाई धन्ने मैं सखी हर्शित है सब ग्वाल बाल है कान्हा मोह अपना लीजो सखी बना मोह करो निहाल करो कृपा अब दीन दयाल रंग दो मोह अपने ही रंग में होली खेल मोह करो निहाल होली खेल मोह करो निहाल So guys, creativity is experimenting, creativity is growing, creativity is taking risk, breaking rules, making mistakes, doing hard work and most importantly having fun With immense pleasure I would like to share with you all that the sparkling and creative B&R nights are going to perform on our very own music album Rangu Ki Barsat To make this evening more colourful, we feel glad to assert that B&R music club has created this music album and the vision behind this beautiful holy song is of our honourable chairman Dr. Rajiv B&R sir The concept was given by respected director sir Dr. Sanjay B&R sir and the song is directed by Aditya B&R sir The beautiful voice is of our student Harshita Jaiman and the lyrics are written by Manvi Sharma, she is also our student and a bonus for you all that you can enjoy this song on YouTube also on our very own YouTube channel B&R music club So aapne kud ke liye hi ham zordar taliyah bajale, hamari creativity ke liye ham zordar taliyah bajale So without further ado, let's celebrate this amazing performance and screening of B&R music album Rangu Ki Barsat in the voice of Harshita Jaiman with a huge round of applause Rock Smalls Rock Smalls पूरे ही है रंगों की बरसाद गुलाल की पुहार इस सारी जाहार में वो भूली खेली के रंगों के प्योहार में चंदन की खुषबू जैसा यार तेरा प्यार मुबारत तुछ को ये हुली का त्योहार इम में डूबी राधा कान्भा के दास संक बनाई ये हुली का त्योहार अर्याई हुली ना तरसे तू निकली ना घर से खुड़े ही है रंगों की बरसाद गुलाल की पुहार इस सारी जाहार में वो तेरे सब बने हुए रंगीले रंगों की बिचकारे लेकर अपने साहत रंगों की बिचकारे लेकर अपने साहत मस्तों की दोले चली कानहां की दार बन मेरा मचली जब आसुरी को खारे कानहां तिरा रख लिचको सावार अर्याई होली ना तरसे तू निकली ना घर से भूए ही है रंगों की बरसाद गुलाल की पुहार इस सारे जाहार के वो तेरे रंगों की दोहार में वाव, what a colorful and vibrant performance क्यों, क्या कहती है मौनिका माम आप बिलकुल कंचन माम, बिलकुल और अपने खुट के music अलबम पे तो dance करने का मजा ही कुछ और है चलिए, बढ़ते हैं हमारी अगली performance पर, जिसका नाम है भक्ती अगर बात भक्ती की हो, तो वैसे तो कृष्ण के पास हर, जो भी उसके साथ है, वो सब उसके भक्त है लेकिन फिर भी, राधा का प्रेम और मीरा की भक्ती को कुछ खास ही याद किया जाता है एवरंदावन की हवा जरा अपना रूख हमारी तरफ भी मोर दे इस विरान दिल में राधे नाम की मस्ती छोड़ दे उड़ जाए, माया की मिटि और दीदार हो सावरे का ऐसी प्रीद हमारी राधा और मीरा नाम से जोड़ दे भक्ति को लेकर अगली पर्फॉर्मेंस हमारी स्टूडेंस लेकर आ रहे हैं जिसमें राधा और मीरा की भक्ति का कुछ खुबसूरत सा संतुलन दिखाया गया है स्टूडेंस मुझे लगता है रिपोर्ट सुनने के बाद सबको लगा कि पर्फॉर्मेंसे अर ट्लोस तालिया बजा दीजे भक्ति मही होने का नंबर आ चुका है जोरदार तालिया हमारी एगली पर्फॉर्मेंस के लिए नहीं इस पर्फॉर्मेंस पर इतनी हलकी तालियों से तो हम आगे बढ़ेंगे नहीं पीछे वाले स्टूडेंस हाथ खड़े करके बता दीजे आप यही है पेरेंस एक बार पेरेंस की तरफ से भी आवाज आ जाए और अब सभी मिलकर एक साथ तालिया बजा दीजे जोरदार और भक्ति के लिए हम स्टूडेंस को स्टेज पर बुलाते है इस नश्वर संसार में जब कभी कोई भक्त रेदे से श्री कृष्ण को पुकारता है तो गोविंद स्वयम उससे मिलने चले आते हैं भक्त वस्सल है श्री कृष्ण तभी तो राधासी अध्वुद प्रेमि का पाकर भी देवी मीरा को अपने श्री चर्णों में सानेध्य देते हैं श्री कृष्ण मीवार की राजकुमारी मीरा कृष्ण फ्रेम के अम्रित को पाकर धन्य है और सब तरफ उनके गीद कुन बनाती है भक्तों के लिए अनेक रूप हैं मदुसुदन की कभी सुदामा को तीन मुठी चावल के बदले तीन लोकों का एशोरे देने लगते हैं तो कभी हस्तिनापुर सभा में सकी द्रौकदी का स्वाभिवाम बन उसकी रक्षा करते हैं आइए चलते हैं ब्रिज की कुझ गलियों में जहां राधा और मीरा दौनों एक साथ रहती है श्रीखृष्ण के साथ व्रिंदावन जाने को जी चाहता है राधे राधे गाने को जी चाहता है तुम प्रेम हो तुम प्रीत हो मेरी बासरी का गीत हो तुम प्रेम हो तुम प्रीत हो मनमीत हो रादे मेरी अनमीत हो तुम प्रेम हो तुम प्रीत हो मनमीत हो रादे मेरी अनमीत हो तुम प्रेम हो तुम प्रेत हो मेरे वासरी का गेत हो ऐसे लागे लगन मेरा हो गए मगन वो तो गली गली हरी गुन गाने लगी महलों में पली बनके जोगन चली महलों में पली बनके जोगन चली मेरा रानी दिवानी कहाने लगी ऐसे लागी लगन मेरा हो गई मगन एक राधा एक मेरा दोनोंने शाम को चाहा अंतर क्या दोनों की चाह में बोलो अंतर क्या दूमों के चाह में बोलो एक थेम दिवानी, एक दरस दिवानी एक दरस दिवानी, एक राधा, एक मेरा अंतर क्या दूमों के चाह में बोलो एक थेम दिवानी, एक दरस दिवानी लगन जो तेरी लागी, मैं दिवानी हो गए दिवानी हाँ दिवानी, दिवानी हो गए तेरे नाम से मशुहूर जिन्दगानी हो गए हुई जब से पराई शर्ण तेरी आए कहा थी मैं देखो कहा चली आए कहते हैं सावरे की महरबानी हो गए दिवानी हाँ दिवानी, दिवानी हो गए तो पुर्ती गलियों में देखो ढूंद मची है आज वाल वाला और रोपनों पियाज भूमें सकर समाज धरा कदर में हर्श के चाया पजी मुरलिया साज मोर मुगण भी ताम बरदाली हाँ पहुचे विजुराज भोलना जयता नहीं आला की है जहा जहा ना देवाह जाएंगे मुरारी अर जहा जहा ना देवाह जाएंगे मुरारी अबिर खुलाल तर साएंगे मुरारी रंग भर कि च पाड़ के पुरारी रंग था जुरार के मुरारी इस नश्वर संसार में सच है कृष्ण की भक्ति जिसने अपना ली वो उसे ऐसी रहा दिखा देता है कि सारी मंजिले अपने आप मिल जाती है इसलिए कहा जाता है कि दरिया तलाश कर ना समंदर तलाश कर राहत जहां मिले वो घर तलाश कर लोगों के पीछे चलने से कुछ भी फायदा नहीं जो रहाए हक दिखाए वो रहबर तलाश कर और कृष्ण से अच्छा रहबर तो कोई हो ही नहीं सकता इस प्यारी सी परफॉमेंस को आपके तालियों की होसला अवजाई की पूरी जरूरत है एक बार प्यारी सी तालिया बजा दीचे Here is the opportunity once again to acknowledge the endeavor of our students who remained successful in the last session so once again let's move forward to our prize distribution ceremony and for this I would like to invite our very special guest Sheetal Didi on the dais along with them I would like to invite on the dais Chairperson Respected Pushpa Biyani Ma'am Dr. Sujata Biyani Ma'am Mrs. Priyanka Biyani Ma'am and Dr. Madhu Biyani Ma'am I request you all to please be present on the stage for the prize distribution ceremony of our students from Pharmacy, ITI, Education, Law, BCSM, BPA Please give them a huge round of applause everyone for the prize I would like to invite the first-rank holder from the BEST 2019-20 from D Pharmacy and his vikass Sen college on the dais for the price distribution ceremony. So please everyone put your hands together for last locks I would like to request students to be queued for the first rank holder in 2020-21. We are having Vikas Sen from D-Pharma 2nd year and Divya Kumawat from D-Pharma 1st year. The second rank holder please be ready. And she is Meena Chaudhary from D-Pharma 1st year from the batch 2019 and 20. Ranked 2nd is secured in 2020-21 by Hemraj Kumawat from D-Pharma 2nd year and Rakesh Chaudhary from D-Pharma 1st year. Next I would like to request the industrial training students, ITI students to be queued. I am going to announce their names. And the first rank holder is Manoj Kumar Kumawat from 2nd year ITI and Jitendra Saini from ITI 1st year. Along with it, I would like to announce the names of 2nd rank holder in 2020-21 batch. It's Ms. Sanju Kumarwath from ITI 2nd year and Anil Chaudhary from 1st year ITI. Here is the time to acknowledge the students from Biyani Girls B.H. College and the 1st rank holders in 2019-20. We are having Ms. Purva Gautam Ahmed 2nd year, Ms. Arushi Agarwal from B.H. 2nd year and Ms. Ramash Sharma from DLED 2nd year. With extreme pleasure, I would also let you know that Purva Gautam is the university gold medalist. So a huge round of applause for Purva Gautam. Now I am going to announce the names of 1st rank holders in 2020-21 batch. And they are Ms. Chanchal Sharma from Ahmed 2nd year, Ms. Apurva Sharma from Ahmed 1st year, Mehag Daria from B.H. 2nd year, Ms. Mahima Joshi from B.H. 1st year, Ms. Soumya Agarwal, B.H. 2nd year, Ms. Poonam Kavar from B.H. 1st year, Ms. Saroj Devi from DLED 2nd year and Ms. Bhanu Priya from DLED 2nd year. Now I am going to announce the names of 2nd rank holders from the batch 2019-20. And they are Ms. Veeru Sharma from M.H. 2nd year, Ms. Vijayta Shree Taylor from B.H. 2nd year, Ms. Komal Gujar from DLED 2nd year. Next in the row, we are having the 2nd rank holders of the batch 2020-21 and their names are Ms. Reena Kumari from Ahmed 2nd year, Ms. Meenakshi Dadich from Ahmed 1st year, Ms. Khushbu Tyagi from B.H. 2nd year, Ms. Rajini Pal from B.H. 1st year, Ms. Komal Sen from B.H. 2nd year, Ms. Nandini Sharma, B.H. 2nd year, Ms. Aastha Sharma, DLED 2nd year and Ms. Surekha from DLED 2nd year. We were the students with academic excellence. Now we have prize for the 100% attendance also. And the students who were regular to the college and secured 100% attendance are Ms. Chanchal Sharma from Ahmed, Ms. Anju Gujar from Ahmed and Ms. Sakshi Tawar from DLED 2nd year. A huge round of applause for all of them. I am very proud to announce my guest is my student. Law Department, I am going to announce the result of Ms. Rakhi Rathor, 19-20, LLB 2nd year, 1st rank. Monica Chaudhry, LLB 2nd year, 1st rank. Madhvi Verma, LLB 1st year, 1st rank. Please come on the stage. Kiran Parmar, B.A. LLB 1st year, 1st rank. Aman Saxena, B.A. LLB 2nd year, 1st rank. Now in 2020-21, Nishantra Athor, LLB 2nd year, 2nd rank, 1st rank. Mumal Shekhawat, LLB 3rd year. Rhea Fahooja, B.A. LLB 1st Sam, 1st rank. Vidhin Athawat, B.A. LLB 4th Sam. Sarita Chaudhry, B.A. LLB 6th Sam. Now in year 2019-20, Akrati Chaturvedi, 2nd rank. Mumal Shekhawat again, 2nd rank. Nishantra Athor, 2nd rank. Pooja Chaudhry, B.A. LLB 1st year, 2nd rank. Bhavna Kavar, B.A. LLB 2nd year, 2nd rank. 2nd rank holders in 2020-21. Akshi Modi, LLB 2nd year. Monika Chaudhry, LLB 3rd year. Vedika Sharma, B.A. LLB 1st Sam. Pooja Chaudhry, B.A. LLB 4th Sam. Amant Saxena, B.A. LLB 6th Sam. Then, Biyani College of Science and Management, Kalwar. Prabhan Sharma, B.A. LLB 2nd year, 2019-20. First rank holders are Prabhan Sharma, B.A. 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 P.A. P.A. 2nd. B.C.A. S.M.C.S.M.K. students, please, side-mein, आ जाए. Priya Sharma, B.A. C. B.A. P.A. P.A. 2nd. Preeti Kumari, B.A. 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 P.A. P.A. 3rd. Arjana Sanchoria, B.A. C. B.A. P.A. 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 3rd. Students, please, tali bachati rai, और parents bhi. Rank 1st in 2020-21. Monika, B.A. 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 P.A. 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 1st. Surbhi Rathod, B.A. B.A. P.A. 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 P.A मौनिका बीए बीए पार्ट फर्स्ट हेमराज शर्मा बीए सी बीए पार्ट फर्स्ट सुर्भी राठोड बीए बीए पार्ट सेकंड स्टुडेंट्स बीए सेमके में रिजल्ट अनौन्स कर रही हूँ इसलिए प्लीज जो भी स्टुडेंट्स है वो यहां साइब में आजाए सुर्भी राठोड बीए बीए पार्ट सेकंड तरुन कुमार बीए सी बीए पार्ट सेकंड मनीशा राठोड बीए बीए पार्ट थर्ड प्रिया शर्मा बीए सी बीए पार्ट थर्ड प्रीती कुमारी बीए बीए पार्ट फोर अर्चना संचोरिया गेन बीए सी बीए पार्ट फोर दीपक मीडा बीए पार्ट फर्स्ट तनीशा तोतला बिकॉम पार्ट फॉर्स्ट दिव्या शर्मा बिस्सी पार्ट फॉर्स्ट मिनाक्षी चौधरी बिस्सी पार्ट थर्ड अगर आपकी तालियों की होसला अवजाई चलती रहेगी तो यहाँ पर प्राइस इस्ट्रिबूशन फंक्शन और भी अच्छा लगेगा प्लीज पेरेंस स्टूडेंस और फैकल्टीज तालियों के साथ आपकी होसला अवजाई बनाए रखिए यहाँ सब ठक तो नहीं गए ना अभी तो तालिया बजा दीजे जल्दी से इन 2019-20 सेकंड रंक होल्डर्स मनीशा राठोर बीए बीए पार्ट सेकंड सुरेंद्र दाधीच बीए सी बीए पार्ट सेकंड ममता यादव बीए बीए पार्ट थर्ड हर्षिता नाथावद बीए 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 पार्ट थर्ड इन 2020-21 रंक सेकंड शिवानी नागर बीए बीए पार्ट फर्स दिव्या जैन बीए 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 पार्ट फर्स चंदरन त्रिवेदी बीए बीए पार्ट सेकंड ललिट सेंग ललिट सेंग बीए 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 पार्ट बीए बीए पार्ट सेकंड प्रभांश श्रीमाली बीए बीए पार्ट थर्ड सुनेना पारीग B.A.C. B.A. Part 3 सोनिया शर्मा B.A. B.A. Part 4 हर्शिता नथावत अगेन B.A.C. B.A. Part 4 जितेंद्र सेंग B.A. Part 1 उमंग खंडल्वाल बिकॉम पार्ट फूस्ट उमंग खंडल्वाल बिकॉम पार्ट फूस्ट रवीन शर्मा B.A.C. पार्ट फूस्ट अजू जाकर B.A.C. पार्ट तर्ड and for the 100% attendance Harish BSc B8 4th year इसके बाद Biyani Institute of Physical Education Kalwar के बच्चे लाइन अप हो जाएं प्लीज Biyani Institute of Physical Education Kalwar Rank 1st Komal Sharma with 80.09% Komal Sharma 2nd rank के लिए Chandrash Shekhar with 80% and Giriraj Kumawat again with 80% 100% attendance is of Gayatri Last but not the least I am going to announce the names of the students who have secured ranks in the Jaipur Institute of Yoga and Naturopathy Champapura and I really feel very thrilled and elated that our own director Sanjay Biyani sir has secured rank 1 in the badge 2020-21 in PGDYT So a huge round of applause for sir taking prize of first rank Sir this is the special moment that I am giving you a prize today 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 मैनी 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 चुछिलेशन सर और अगर 100% अटेंदेंस का वार भी जाएगा तो सर को जाएगा क्योंकि ऐसा कोई बिन नहीं आया जिजन हमने सर को कॉलेच ले नहीं पाया चुछिलेशन सर और अर अर करता जाया जार नहीं आया जाया जूरदार तालियाँ lastly I would like to invite on stage our best NSS student Rhinaچ for performing the outstanding performance in the NSS Zordar Taliyah हमारे सभी टॉपर्स के साथ में अब बढ़ते हैं हमारी अगली प्रसुती के लिए थाइंक यू माम इसे के साथ हमारा प्राइस डिस्रिबुशन जो केटिग्रीस थी वो यहां पर खतम होती है और अफ फाइनली बैक टो बैक टो बैक आपके लिए कुछ सबसे स्पेशनल परफॉर्मेंस जो हमने फाइनली जो कहते हैं लास्ट इंदा ब्लास्ट वाली जो सिचुएशन होती हैं वहां पर आचुके हैं जब हम पूरी तरीके से रास में डूप जाने वाले हैं फैशन शो की कुछ बहुत प्यारी जलकिया देखने वाले हैं तो सब अब तयार हो जाएए सब तयार है भी या नहीं अगर मना करेंगे तो हम रुखने वाले वैसे भी नहीं है लेकिन आपकी तालिया बज़ जाएंगी तो मज़ा दुगना बढ़ जाएगा तो ज़रा तालिया बज़ा दीजे चलिए अब हम बढ़ रहे हैं प्रेम रास की तरफ जहां कृष्ण है वहाँ प्रेम तो निश्यत तोर पर है ही है प्रेम की एक ऐसे पवित्र कहानी है जिसको सुनकर आखों से आता पानी है जिसके दर्शन पाने को लोग तरस जाते है उस कृष्ण की राधा और मीरा दिवानी है दिवानी तो हर गोपी, हर लड़की, हर कोई है लेकिर इस प्यारी सी प्रेम रास वाली परफॉर्मेंस के लिए एक बार आपकी तालियों के साथ अगर शुरुवात हो जाए तो मज़ा आ जाएगा तो जोरदार तालिया इस प्रेम रास के लिए मन की आखों को जब तेरा दीदार हो जाता है मन की आखों को जब तेरा दीदार हो जाता है मेरा तो हर दिन प्रिय मोहन त्योहार हो जाता है ब्रिच की लाडली किशोरी राधा और मतवाले शाम का प्रेम तो इस संपूर्ण संसार को प्रेम रसकी फुहारों से भिगो दीता है राधा और गृष्ण ये वो दो नाम है जो दो कोकर भी एक है और एक साथ ही पुकारे जाते हैं ऐसा अलोकिक और दिव्य प्रेम विश्व में अन्यत्र नहीं मिलता ब्रिच की करेल कुझन में आज भी हमें उनके और वित्र प्रेम के दिव्य दर्शन होते हैं आईए चलती हैं बरसाने की गल्यों में और राधा कृष्ण की प्रेम रसी खुद को सरुबार करते हैं प्रीत घिलत मुहे ऐसी लागी हो गई मैं मतवारी बल बल जाओं अपने पिया को हे मैं जाओं वारी वारी मोहे सुद बुद ना रही तन मन की ये तो जाने दुनिया सारी बेबस और लाजार फिरू मैं हारी मैं दिल हारी तेरे नाम से जीलू तेरे नाम से मर जाओं तेरे जाने के सदके मैं कुछ ऐसा कर जाओं तूने क्या दर डाला मर गई मैं मिट गई मैं ओ जी आजी हो गई मैं तेरी दीवानी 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 जाओं घूमत के बट जो उठाएगी पंध़ धूंके लगाएगी घूमत के बट जो उठाएगी पंध़ धूंके लगाएगी गज़े की धार से बाहू की हार से कानहाट तो अपने सजाएगे म्यूसिक बज़े गालाउ तो राधा नाचरेगे म्यूसिक बज़े कालाउ तो राधा नाचरेगे अजय खुझा ए हूर इह chili कर दो बखने कर दो नहां दो कर दो सकत्राइब लुड़िजाब सब्सक्राइब दिल ये मेचेन पे दिल ये मेचेन पे जिड़ी मेचेन पे सुन है ना दाल ए सवाथ इस्विता दिना सवाथ इस्विता दिना सबसे बाहे देख दिनते एंसा वाथ जूचा देन साया किस पर करूँ बे एक रिसंची पुटा देन को गाला पीले जो इते परूप हो जाए तुने जिए प्रक के रंग में जिद तुन सब को जाए जिद तुन सब को जाए देन सब्सक्राइब देन जाए देन दिद विपावत जाए आगे दुट पस्त जब सारा दुट पस्त जब सारा जिद पदली में धीर बसे देन बसे जिद पे जिद तुन सब को जाए जिद पस्त जाए सब्सक्राइब करें सुहानी नहीं होती हर प्यार के पीछे कोई कहानी नहीं होती कुछ तो असर होता है दो आत्माओं के मेल का वरना गोरी राधा सावले कृष्ण की दिवानी नहीं होती बढ़ते हमारी अगली प्रसुती की तरफ सो रहा है नित्य अब उसको जगाओ सो रहा है नित्य अब उसको जगाओ योगी कृष्णा योग बंसी तुम बजाओ शष्टी सारी हो रही बेचेन देखो योग वर्षा में मुझे आओ भिगाओ सद्गुरु सेज अब योगी कैसा साधन है जो हमें कृष्ण का मार्ग सुझाता है कृष्ण से जुडने के लिए योग दर्शन अती आवशक है योग और कृष्ण के इस अद्बुद मेल के लिए ला रहे है स्पेशल परफॉर्मेंस हमारे योगा स्टूडेंट तो जोरदार तालियों के साध स्वागत कीजिए हमारी अगली प्रसुती योगेश्वर कृष्ण के भगवान श्री कृष्ण मानव जीवन के सभी चक्रों यानी जन्म, मृत्यू, शोग, खुशी आधी से गुजरे हैं इसलिए इन्हें पूर्णावतार कहा जाता है एक ऐसा चरित्र जो जीवन के सब अनुभव जीता है फिर भी निरलिपता है मुह से अलग हर युग में अफ्तरित होते हैं योगिश्वर तभी तो ये संसार अपनी गती से चल पाता है क्योंकि इस संपूर्ण लौकिक संसार के रत की धुरी है श्री कृष्ण योगिश्वर श्री कृष्ण आईए उनके दिवे रिपों का दर्शन करें और आनंद लाब लेते हैं अभिनंदन करते हैं योगिश्वर श्री कृष्ण योगिश्वर श्री कृष्ण युछ से को तरुप आया वोगिश्वर श्री कृष्ण योगिश्वर श्राम् नभीश्वर श्री क कीAAAAAAAA जद forkhanism तकत कंद ओम शथ शंड़ दावर महाद ayत्य काल नपोनी लगायं दुटावारमायं सुपद्मा सहायं पजे हुं पजे हम सदाम भोदिवासं गज़दुश बहासं जगर्चन निवासं शजा दिप्यखासं गजा चक्रशस्त्रम लसद्वी तवस्त्रम हसचारु बक्रम भजे हम भजे हम लगा चक्रशस्त्रम लगायं पजे हम लगा कंता खारम शुदिखा तसारम जजाम तर्बिवारम दराबारा आरम सिरागन दरूपम अनुग्यस्वरूपम ज़तानी करूपम भजे हम भजे हम जना जन्महीनं परादंदपीनं साना नलीनं सदर्वान दीनं जगत चन्महे तुम सुरानी करे तुम विजो गई कसे तुम भजे हम भजे हम किताम आयदानं खदादी शयानं दिमुटे मिदानं हरा राति मानं स्वबब्ता नुकूनं जगत रक्षमूलं निरस्ता तशूलं भजे हम भजे हम समस्ता मरेशं भिवे पाख़गेशं जगत रिंबदेशं भुदा काशदेशं सदाद व्यदे हम दिमुटा किलेहं सुबब्ता नुकून जगेवं भजे हम सुराली वनिष्टं पिलोकी वरिष्टं गुरूला गरिष्टं स्वरूपै करिष्टं सरायु दधीरं महावी दधीरं गवां भोधिधीरं भजे हम भजे हम रमावाववागं गलानदनागं प्रताधीनयागं गतारागरागं मुनीनै सुवीतं सुरैसं परीतं गुनावगैरतीतं भजे हम भजे हम मुनीन स्वरूबं कितनी सहचता के साथ इन्होंने इतनी ब्यूटिफुल योग मुद्राएं की दो लाइने कहना चाहूंगे मैं इनके लिए दूर उस आकाश की गहराईयों में एक नदी से बह रहे हैं आदी योगी शून्न सन्नाते ट्पकते जा रहे हैं मौन से सब कह रहे हैं आदी योगी such a mesmerizing performance by our yoga students and we all are really feeling spellbound so a huge round of applause for all of them और अब इसके बाद वो performance जिसका annual function पे सबसे ज़्यादा इंतिजार होता है गंचन माम, fashion show बिलकुल Monica माम okay fashion show से पहले एक और performance है आपके लिए so please उस performance के लिए सारे students stage पर आजाए Кजे उसके लिए ärक हुआ एकट कर से अीचतर कर थे हुआ एक भोaffen एक घपना कज दोसा को माम МУЗЫКАЛЬНАЯ ЗАСТАВКА प्रोल्स कव्याओ से लिजरी प्रॉब प्रोल्स करे लेगा दोड़ाँ प्रोल्स करें ले लेश्वार है यह लेज़ लेज़ी लेज़ जब फ्रो लेज़ी जवश्याओ लेता कर दो झाले देखिन के और लजोश éta कलेकर कि और इसेर देखिन के आपके लेकिस्थी का लुण लेकम आपके तर सकतो क हम देखिन क क करना एल दुण 고lovativos सकते हैं प्रला सब्सक्राइब आंगा। अजसे किझा दो लोग सिर्फ पिर वच्छ टो लोगे तो लोगे हैं अजसे फिरियों की जो पिर वच्छ वोगे हैं वह बन्दोन की जड़ा हैं इसरा तो लोगे हैं लोगे हैं झाल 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 कुछ best को select करके में उनका नाम लोगा लेकिन उससे पहले मैं पूरे टीम को सभी हेट चोडीज को सभी टीचर्स को धन्यवाद देता हूं कि सब लोग उने बहुते बहुते बेतरीन काम किया है शुक्रिया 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 सबसे पहले नाम लेना चाहता हूं डिपार्टमेंट आफ कॉमर से जिनने रिसर्च में अच्छा काम किया जिनकी वज़े से बच्चे बहुत से पीच्डी कर रहे हैं और उनकी थिस्स कम्पलीट हो रही है बहुत डेडिकेटेड टीचर हाड़ वरकिंग परसन हमेशा लिए बहुत लंबे समय से सेवा देते रहे डॉक्टर पावन कॉमार पाटोधिया को में इस्टीश भी लाना चाहूंगा डॉक्तर पावन कॉमार पाटोधिया प्रदीश कम अंदे स्टेज प्रसांड देते पावन सर के लिए था कि उनका कदम थोड़े तीज हो जाएं प ऑटे दो क करे ड़ से कम आगे इस हो जाएं पावन Balintगा आफिया प्रसावाप गारे विए रहा हो Consultant तेंक यू, तेंक यू, तेंक यू, सूमच सहर। तो सर ये मोमेंटो और कैश अवाद आपके लिए आपके सर्विसेस को मनी में वेल्यू नी किया जा सकता है पर कॉलेज आपके लिए बहुती ही कृते के तान वो करता है, शुक्रिया, थेंक यू सूमच एक और डिपार्टमेंट जूनों ने बिल्कुल बहुती नए सरे से काम चालू किया, बहुती दोस साल अवधी है उस डिपार्टमेंट की और बच्चे ने इतने शांदार तरीके से स्पूर्ट्स को आगे बढ़ाया, परीड की और उसके जो नेता, उनके जो मेनेजर है वो हमारे अपने राजंदरी जिंग शेखावत सर, उनको स्टेज़ बुलाना चाहते है, आईए तालीब जाता है सब लोग राजंदरी जी शेखावत, बहुत डिसिप्लेंड, सुबह साथ बज़े पहुच जाते है, कलवर केमपस हमते यूरिसिटी केमपस, और कोई बच्चा साथ बच्च के दो मेंट पहुचता है, सब कुछ साथ बज़े पहुचना होता है, या नुशासन अगर चिवन में सीख ओदिया ता कुछ का मेगा, ता कु कुछ कुछ जसा कुछ बच्चं मेंग और तेंडन में के तेंडन में जो पहले होस्टल वार्डन रहे और कुछ हेल्थ उनका साथ नहीं दी तो उन्होंने ओपरेशन के लिए छुटी ली लगब एक साल नहीं होने के बावजूद अनुराधा में ने बहुत काम किया होस्टल में उनकी कमी नहीं खलने दी मैं बुल और मुझे लगता है जब महबबत और प्यार होता है तो तालीम नहीं देखी जाती क्योंकि प्रेम बहुत बड़ी तालीम हुआ करती है जनाब तो जिस सिद्ध के साथ उन्होंने बच्चों को अपने साथ रखा उनकी परस्नलेटी भी बहुत जबरदस ड़लप हुई और बच्चे भी अपने आपको एक मदर अपने पास पाते है मैं मुझे जिर मों सीज़े गुलाना चाहेंगे रात को दस भजे भी जब उन्हें काम बोले जाता है कि रीडियो क्लोस करना तब भी वो करती है सुपे छे बजे बोले जाता है तब भी वो काम करती है सेंग के अच्छे काम के लिए मैं थैंक यू बनना चाहते हैं शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया थैंक यू मैम, थैंक यू सुमाच गॉलेज बे जो एक एक्टिविटी है, जो बच्चों की सबसे पसंदिदा एक्टिविटी है जो बच्चे एमपावर्मेंट फिल करते हैं और वो एक्टिविटी है प्लिस्मेंट और मुझे इस बात का बहुत फक्र महसूस होता है कि इस मृती तिवारी मेहम जो है उसके लिए बहुत जबरदस्त काम करती है उस कॉलिज को अपना समझती है और पूरा डेडिकेशन के साथ हर समय ये कोशिस करती है कि बच्चों को किसी न किसी तरह से प्लिसमेंट में जोड़ा जाए आई ये इस मृत्य मेहम के लिए तालिव जाते हैं क्योंकि आप अपने लिए तालिव जा रहे है क्योंकि आपको उनी से काम पढ़ने वाला है उनके पास जाएंगी आपकी परसनलिटी डॉलप करेगी वो आपका कमिनिकेशन स्किल डॉलप करेगी वो आपका सूचना सिखाएगी वो आपको कॉर्परेट एकिकेट सिखाएगी और ये एक बहुत ही इच्छी बात है मैं उनके थेंगी बोलना चाहता हूँ चेर्मेन सरसे रिक्वेश्ट करना चाहता हूँ कि आप उन्हें अपने हाँ से कैश आवार्ड और चोकन दे थेंगी तो बहुत ही डिवुशन बहुत ही डिडिकेशन चुकरिया आपकी अच्छी शांदार सर्विस्ट के लिए और फिर में नहीं लेना चाहता हूँ एक सेक्षन जिसको हम गनेश बूलते हैं जिसको में दिल से गनेश समझता हूँ क्योंकि उनकी बिना कोई कॉलेज नहीं चलता है और वो है जहां रिद्धी और सिद्धी रहती है वो है हमारे गनेश जिनका नहाम है जितेंदर कुमार शर्मा हमारे कैस सेक्षन के इंचार्ज लोग बड़े नराज होते हैं पैनल्टी ले लिए जाती है फैनली लिया जाता है लेकि बड़ी सहस्ता बहुत सरलता के साथ सबसों सुनते हैं और अपने फंक्षन को बहुत अच्छी तरसे डिस्चार्ज करते हैं बहुत ही सहनसील बहुत ही देरी हैं उनके अंदर है उनके इस गुन के कारण उनके उस डिवूशन के कारण कॉलिज के प्रती समर्पन के कारण हम उन्हें शुक्रिया देना चाहते हैं उन्हें धन्यवाद देना चाहते हैं उन्हें स्टीज भी बुलाना चाहते हैं आईए ताली में जाते हैं क्योंकि सब के पास कुछ सीखने को होता है कोई जरूरी नहीं किसी के पास बहुत सारे डिग्रिया होँ तो वो सिखाता है ऐसा कुछ नहीं है मुझे लगता है कि आजमी को विवार आजमी की समझ बहुत महतपूर्ण होती है बुलाना चाहेंगे स्टीज पे जीतिंद्र शर्माजी को जीतिंद्र शर्माजी वो आये उसे पहले में जब तक वो आते हैं मैं एक और नाम ले लेता हूँ जीतिंद्र शर्माजी कॉलेज में बहुत से नॉन एड्मिस्टिटिव वर्क होते हैं बहुत सारे काम करने होते हैं कभी लाइट चली जाती है कभी पानी की प्रॉब्लम आ जाती है और तीनों केंपस को लोकाफटर करना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है जिसे बहुत अच्छे से निबाते हैं राकेश कुमार शर्मा सरुन को स्टेज़ बुलाना चाता हूँ राकेश जी प्लीज कमार शर्मा राकेश कुमार शर्मा प्लीज कम ऑन दे स्टेज ये सभी जो एवार्ड के नाम ले रहा हूँ ये मैं ड्यू पर्मिशन ऑफ चेर्में सर ले रहा हूँ क्योंकि वो सबसे ज़्यादा डिवोटेड है वो सबसे ज़्यादा अच्छा अब्जर्व करते हैं और उन्होंने ये मुझे नाम एनाउंस करने का मोका दिया है विद ड्यू पर्मिशन राकेश कुमार शर्मा जेतेंदर शर्मा प्लीज कम ऑन दे स्टेज कॉलेज के बहुत सारी समश्या है रहती है क्योंकि इतना असान नहीं कॉलेज को रन करना भर बहुत सारी समश्या यहां आती है बीरोक्रेट्स की समश्या, पॉलिटीशियन की समश्या, ऑथरटीज की समश्या और उन सब को निप्टाते हैं और वो निप्टाए जाता है जब concentrate होते हैं जब धियान सिंग साथ में होते हैं डॉक्टर धियान सिंग जी गोटफल सर को इस्टेज़ बूलना चाहते हैं आपने पिछले दो सालों से कॉलेज को बहुत सर्व किया है और कॉलेज के बहुत सरे ऐसे वर्ग जो पहले पैंडिंग थे उन में निकालने में मेरे को बहुत ज़्यादा सैयोग दी है एक बार ताली बजनी चाहिए थैंक्यू बूलना चाहिए मैं जिसे खाया थैंक्यू जरूर बूलना चाहिए और ताली बजागी बोलना चाहिए क्योंकि पंजाबी लोगों का यही शित्त होती है उत्साह से जिंद्गी जीते हैं इस बार हला कर दीजिए चिला दीजिए ताली बजा दीजिए शुक्रिया यजिए गंजाब जीजिए जीजिए धे जीजिए मैं मेरे बस शब्द नहीं है लेकिन चुकि कुछ बोलना चाहता हूं शुक्रिया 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 और थोड़ा सा माइक भी देना चाहता हूं कि सर को कैसा लगा क्योंकि रात रात जगना पड़ता था रात रात सफर करना पड़ता था तो इती मेहनत करना और साथ साथ मेरे रहे तो उनकी शप्त भी हमें सुनने चाहिए और मैं बच्चों से भी चाहता हूँ कि वस्तम में वकर जंदगी जीना सीखना चाहते हैं किताबों से आगे, डिग्रियों से आगे से जरूर मिले क्योंकि बहार की जिंदगी कुछ डिफरेंटी जिंदगी है ध्यान सर से जरूर सीखे सर को कैसा लगा? ओवर टू जयान सिंग जी मम्मी जी बैठी है सामने मेरा चरन इस पर सापको रस्पेक्टिड राजीव सर, संजे सर, मनेश सर और सभी टीचर्स, प्यारे बच्चों मेरा सर इतना ही कहना है कहीं भी जाएं कहीं किसी भी संस्था में काम करें परिवार के तरह काम करें, दिल से काम करें जो आदमी दिल से काम करेंगा उसके काम की इक्रिक्नाइज होगी उसकी मैनत को देखा जाएगा, समझा जाएगा और जो आदमी परिवार की तरह काम करता है तो समझो संस्था भी आगे बढ़ती है आप खुद भी उसके साथ साथ आगे बढ़ते हैं तो यह मैं अपने आपको बागे साली समझता हूँ कि इतने भाईयों के रूप में तीन अच्छे भाई भी मिले हैं मदर मिली है और इतने सारे अच्छे लोग मिले हैं जिनके साथ काम करने मुझे मज़ा आ रहा है और मैं चाहता हूँ कि बियानी गल्स कोलेज अपनी उचाईयों को छुए और बहुत आगे तक जाए और हम बहुत सारे बच्चों के लिए गल्स चाइल्ज के लिए उनके महिला सास्तरिकन के रूप में या उनके केरियर को बनाने में जितना सयोग कर सके हम करेंगे और मैं राजीव सर से, संजे सर से, मनीश सर से कमिट करता हूँ कि जितना मेरे में शक्ती है या जितनी मेरी पावर है मैं पूरी तनमेता के साथ और मेहनत के साथ आगे भी इसी तरह काम करता रहूँगा थैंक यू, थैंक यू सो मच बहुत है, शुक्रिया सर मैं इस वाफ सर पर नाम भी लेना चाहूँगा क्योंकि कुछ नाम ऐसे हैं जो बहुत ही जिनने बुलाएं नहीं जा सकता है डॉक्टर अजीद सर का भी मैं नाम लेना चाहूँगा वो भी बहुत अच्छे अवर कर है थैंक यू बुलना चाहूँगा उनको भी और जीसु मैं जो कि लेट तक बैठे वे हैं, उनसे मैं चाहूंगा कि संडे कल ग्यारा बज़े में यहां आवेलेबल रहूंगा और मुझे लगता है वो जो बेने बुक लिखी है वो आपके बहुत ही काम की होगी आज तो मैं वो बुक्स एरेंज नहीं हो पाई लेकिन आप संडे को जरूर मिले मैं बच्चों के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ उनकी अच्छाई को और बड़ा देना चाहता हूँ उनकी कमियों को और सुधार देना चाहता हूँ एक आप आते हैं तो मैं आपका पूरा सायोग करूँ गा और मैं आपसे हमेशा मिलने को तयार हूँ गा अगर परिंट्स आते हैं तो मैं उन्हें अपनी पुस्तक भी बीट करूँ गा जो परिंटिंग के बारे में कृतिक गिता के बारे में, छमा के बारे में, कुछ ऐसी बुनियादी बाते हैं जिस पर हम गलती कर रहे हैं, तो उन सब के बारे में आप जानकारी लें, मैं 11 बजे कल अवेरिबल रहूंगा और चाहूंगा कि मेरी पुस्तक आपको भीट करूँ और आपसे मिलूँ, आज इर तक बैठे मैं आपको शुक्रिया देना चाहता हूं, दन्यवाद देना चाहता हूं और चेर्मेन सर की तरफ से आप सब लोगों को, हमर डिरेक्टर आर एंडी की तरफ से, महनी सर की तरफ से, मैं आपको दन्यवाद देना चाहता हूं, कि आपने अपना बेश कीम्ती सम झाल झाल अग और इसके बाद ग्रेंशन करना था बेस्ड नियुकरी युश्शन का और बेश्ड दिपार्टमेंट के लिए भूत शारी बाते थी लेकिन फिर भी हर साल के तरह इस बार भी डिपार्टमेंट ओफ एजुकेशन ही आगे रहा हुए एक ताम हमके लीटरीषीप में डिप जो लेना चाहूंगा डॉक्तर एक्ता मेह मोई उनकी पूरी टीम को प्लीज कम ऑन दे स्टेज तो एचीव वेस्ट डिपाज्मेंट जिस में एक्ता है जो प्रिंसिबल मेह कि उनका नाम एक्ता है, वो डिपार्टमेंट भी एक है ऐसा लगता ही नहीं कि कोई मेंबर अलग cemetery पता नहीं नहीं है एकता मैंँने किस तरह से एकता बना रखिये, किस तरह से इन सब को तरास रखा है सब जब यहांसे जाते हैं तो चासते वें जाते हैं और मुझे लगता है कि किसी को देखना हो अपने organization को तो जरूर देखे आते हैं लोग देखने वाली बात नहीं है जब जाते हैं लोग तब देखने की बात होती है अगर वो मुस्कराते वे जा रहे हैं तो समझो सही है और अगर वो मुझ लटका के जा रहे हैं तो समझो और बड़गाए तो आप सभी लोग ज़ो जाते हैं तब आपको देखना लाइक होता है, सब लोग पांच शेवसाद गंडे काम करने के बाद में भी मुस्क्राते वे जाते हैं, और फ्लाइश अजब अच्छे लीडर साथ काम करते हैं और में विशिश रूप से पिंग का मैं को भी धन्यवाद देना चाहता हूं क्योंकि वो भी दिपार्टमेंट ओव एजुकेशन को हैड करती है वो इंडेरेक्ली डेरेक्ली फोन पही हाला कि काम करती है फर उनकी बिना काम फिर उस डिपार्टमेंट का चलत भी नहीं तो इस इस ए संगिनेशन अव सो जॉ नहीं गूड पिंग्ण पेपल्स थैंक यू सो मुझ But I need it I'm letting go A deeper dive Eternal silence of the sea I'm breathing Alive Where are you now? Where are you now? Under the sky To be inside Just in my heart Where are you now? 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 And Dr. Rajiv Our daughter Radhika Who is only 5 years Or 4 years So it's a goal To learn that Learn R&D And then here Young person Research And PhD And Japan They are going to go very low PhD And master's They are doing very good performance To live in Japan To live in Japan To live in the family And study there And excellence So Radhika We are going to speak on the stage Come here Because their energy Will come here They will deliver the research They will deliver you Radhika Please come on the stage I'm Dr. Neha I want to speak on the stage That he will honor you Because it's a proud moment And I want to tell you That it was a lot of pressure That kids can go abroad And learn foreign But the biggest member Young member Radhika Biyani He was from Biyani Group of College Biyani Girls College He took education After that He went to Japan Where he did master's Where he went to PhD Where he went to PhD Where he went to PhD And the other son The older son The older son Abhishek Biyani He also took Calward campus Which was very first He took education And after that He got a chartered accountancy He got a exam He got a company secretary He got a LLB And after that He was working out He was working out He means College If they want These kids They could go abroad But I think Everything in college In college There is a value system There is a value system And that is a very important So Thank you Radhika Thank you Radhika Thank you Be welcome Be welcome Hello, hello Nice to meet you Voice inside my head Hello, hello I believe you How can I forget Is this the place that I called home कि चैया और ऌप कर gefब वारा टोो समय हैं आई यह वाइस प्रोग्राम का सबसे शांदर मोमेंट पर इसके लिए सहस्ता चाहिएगी इसके लिए प्रीम चाहिएगा और वो प्रीम तरह तो अब आपके अंदर प्रवीश कर चुका है क्योंकि जो दीखते हैं जो सुनते हैं वही बन जाया करते हैं पर थोड़ा सा सहस्त के साथ में आईएगा क्योंकि अब यह थोड़ी से दिर में पूरा जितना भी यह पूरा इन्वार्मेंट है यह क्रिश्ट में होने जा रहा है आप भी क्रिश्ट बनने वाले हैं लेकिन आपको उसके लिए सहज होना पड़ेगा क्योंकि क्रिश्ट बहुत सहज है आईए एक पर ताली बजा लीजी ताकि पता चले जग गए हैं क्योंकि रात को साड़े दस से उपर हो गए हैं नीद आने का समय हो गया है बस थोड़ी सी देर में सिर्फ पांच मिनिट में प्रोग्राम ओर होगा पर पांच मिनिट के लिए पूरी अवेरनेस के साथ जगने के इसके बाद महरास के लिए सभी स्टूडेंट सेज पर आजाएं इस इस अलास परफॉर्मेंस ऑफ आर इवेंट फ्रेस्टाइलर स्टाइलर एक्स प्लूजिव शास्त्रों में शरद रितु को अम्रित सैयोग रितु भी कहा जाता है क्योंकि शरत की पूर्णिमा को चंद्रमा पूर्ण सोलह कलाओं से युप्त होता है और धर्ती पर अम्रित की बरसात होती है शरत पूर्णिमा की धवलचानदनी में श्री कृष्ण ने निधिवन में गोपियों के साथ किया था महारास महारास का द्रिश्य इतना अध्भुत था कि आस्मान में चलायमान चंद्रमा भी एक इस्थान पर ठहर गए लगभग छे महिने तक महारास चला इसमें शामिल होनी स्वर्ग लोक से देवता भी मुरंदावन में बधा रहे थी प्रेम का उचितम शिकर है महारास श्रीकुष्ण ने हजारों रूप धरकर भूप्यों के साथ मृत्य किया परिंतु एक शण के लिए भी वासना को मन में प्रवीश नहीं होनी दिया आईए संपून आनंद से सरोबार करते हैं खुद को और चलते हैं आनंद उत्सव महारास में परम प्रेम मेदा अधिका क्रिश्ण परम उल्हास मधर मिलन के चण रत कन कन में महारास राधा क्रेशन राधा क्रेशन राधा क्रेशन आईए सुद्बत सारी वहारास की कावन बेला तीन लोग से न्यारी राधा चाएं दो लोग में गाना संज सिहारी क्रेशन बेला ताधा क्रेशन राधा क्रेशन कि युघ कर दे कि अजय को ले गुट शकतरना व्हाट अजय को पुटतरना वे था, यु तो आना, वे, दो कर दो के मैं जो हाँ दूपर था, वे, ए, य। आना, वे, जो मैं जो टूपर दूपर विंधन के, रंद में वो रंगे जाए, खाई आखर बाचले जो भी, और न कुछ पढ़ पाए आवे तुहें जोब दिया का बच्छे में आहनी माया, जोब रूप में रूप में रोचा जिंगन हिंगी आया, खुट छनक पाने को देगी, खे चनक पाने को देगी, आजट दव में गाया, रुचा अच्छा आखर जाए आद जिव ता आद जिव ता दो एम पीस तुितम पैनें टी आ जो जो टुचागों सो वसे जजितितू जाओ ठाओ के संगने हाच लासरचे कश्निकाना आना के गुन पे हाच जुने कैसे देख बुला था आई दूनर की जानिया लासरचे कश्निकाना आना की गुन पे हाच जुने कैसे देख बुला था आना की पे हाच जिए माच चाहा जी सिफ बज़ गहाके माच चछेः जी इंग छाओनुल माच चाहा जी सिफ बज़ गहाके माच चाहा जी सम्दरियो गहाके करिभु जेपूनुल कमे कभुश्या जी कभुशंय जी जड़ी He graso wingan हाई दुनम्की जानीडा, नाथा किष्मी किष्मी राथा आए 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 बुनिके आए चुने के सिद्धी पुरादा बिक्र राथाजी, बिक्र राथाजी किष्मी कि लेला, एसा रुट परिये उने बेला बिक्र राथाजी, बिक्र राथाजी, बिक्र राथाजी किष्मी कि लेला, एसा रुट परिये उने बेला रादा किष्मी किष्मी रादा चुमे शेश्टीमा बनी हो के साथ रादा किष्मी किष्मी रादा रादा इपुने मेराच चुमे जसे बिकुलादा रादा चालना इस्वर्वानिके तुर्ण रूग मेनारी दित करें हो इतके सब्से शिर्णों ने बन्तावरी दित चुमे बन्तावरी दित रादा इपुने कि देख ये बाद एप दित रादा यूर्णाचे शिवजीका बन हुआ रदीना तुमने कि देख ये बन्ताव सब्सक्राइब बन्तावरी दित वी देख ये बन्तावरी दित रादा इपुने कि दित पहने बड़ आपी सबुने हारी आजो आपी चता हुदा सबुने सिसागी जुने सिसागी कि डिसकता हुदा! कि फिसकता हुदानगा हुदा जो आप откा किषक फिसकता हुदानगा हुदानगा हुदान युदा – ऑनी सबुने सिसागी प्रिभ्णाब प्रूज़ झाल प्रिछ्ट्ब प्रूप्णाब प्रूँ प्रूब प्रिश्ट्फ्स यदा यदा इधर्मस्य ब्लानिर्भवति भारत अभ्युथानम अधर्मस्य तदात्मानम सजाम्यहं परित्राय साधुना विनाशाय के दुष्क्रिता धर्मसंस्था अपना ठाये संधवामी युगे युगे यद्वान अपना इधर्मस्य तद्रिता अब्लानिर्मस्थानध भारत अभ्युष्क्रिता विदे संधे दुष्क्रिता विनाशा शाध। कर दो लुका कि अविग भुष्टै शर्दाना थे खाल जुदार थे लिए और कि माराँ विदा विए शर्दा सैंट को भानु आदक विए खाल थे जिए शर्दानियाँ जेना जेनारा इर्मास्टे वाने नचो फिन्यदाउ है को ताकारी आचो मिन्यदा वाने को ताकार PCs तेनारा इर्मास्टे वाने वाने झाल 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 ठाल झाल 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 न्यारा यणी होखे वार्ण प्रकाद सतना मैं प्रॉटա कंछिता, थिश्ग यूर्टा कर दो इक वजर्टा के लिक समाइटीर्टी प्रॉज वार्थ, प्रोटी इंटाक्टर नुआ कशी हलोईन, for the beautiful beautiful performances and coordination we are very thankful that you all supported us and made this show such a great success we firmly believe that you continuously keep supporting us with your oh helming love and blessing and we promise that we'll also deliver the best in front of you all now lastly but not the least i would like to invite each one of you to be present on the stage for a group photograph yes I would like to call Jitinder Kumar Sharma star of the year award come to him but today the theme of Krishnayan and the whole program which has overall coordinated unit Kia Kodi Ghaafidhi theme badaya selection Kia what a doctor Malty Saxena Vem the doctor's अज का प्रुग्रम कैसा था पास्टों मैं आपte बना दिया वास्तों में इसे पर अठोर बना दिया और वास्तrás मैं आज जो हमने करेशना को देखा उनके करेशना के रूल को देखा वह भी बहुत शांदर थे मैं बुलाना चाहूंगा इस्टेज पी जो स्ट्रेंट क्रेशन बने उनको में स्टेज पूलाना चाहूंगा जो क्रेशन बने शिवजी का जुरूल भी बहुत खदरनाक था जो और दम्रू उनोंने बजाया जो energy level उनका था हमें भी सीख मिलती है हम कितनी energy से रहते हैं कितनी awareness के साथ रहते हैं शिवजी जब नाचते हैं तो जब ब्रदस नाचते हैं और जब ध्यान करते हैं तो जब ध्यान करते हैं awareness का बहुत ही शांधार level Very nice आओ जितेंदर क्रेशन से ही दिलवाते हैं आपको क्रेशन हर किसी में बसते हैं और क्रेशन जो है उसका फील आज आपने कराया मैं आप से चाहूँगा कि जितेंदर को जितेंदर सर को ओनर करें क्योंकि आज हम आपको क्रेशन के रूप में ही देख रहे हैं तो करिया थेंक यू सुमच जी तेम्ट जी सर प्लीज आजया बटा आपने आजया आजया मैम के साथ जी नहीं पूरी मदद कि उनको भी बुलाना चाहेंगे स्टेज पे जेरी को जेरी जी प्लीज उन्होंने भी बहुत ही डेफिटेंटी में इतना सोचा नहीं था इतना उम्दा और इतना अच्छा प्रोग्राम यहां होगा लेकिन अच्छा जेरी की पर परफोर्मेंस करानी है वेरी नाइस सबी स्टाफ मेंबर्स का पार्टिसिपेंट का एक ग्रूप फोटो के लिए बुलाया जा रहा है मैं हम चाह रहे हैं कि हम सबी लोग जिन्होंने इस पूरी प्रोग्राम में कोई ना कोई भी अपना रूल किया वो सबी स्टेज पर आए ताकि हम सब को थेंक्यू बोल सकें प्लीज का बंदे स्टेज वाल ते मेंबर्स जिन्होंने यहां कॉंट्रिब्यूट किया जिसने इसे इतना सुंदर इतना खुबशूरत बनाया क्योंकि यह जो तरंगे आज यहां से प्रवाइत हुई है यह आपके पूरे जीवन को बदलेगी क्योंकि वर्ड्स, वाइब्रेशन, एनर्जी और वो पूरे पूरे मॉलिकुले स्ट्रक्चर को बदल देती है आप बिमार होते हैं नहीं होते हैं उस पर डिपेंड करता है आप किस एनर्जी बे रहकर आए आज आप एक सकारात्मा के एनर्जी आप करस्न आये प्रोग्राम में आए और करस्न का फील आप लेकर जा रहे हैं शांदार, शांदार तो भी छोड़ती पूरी जेरी कहा है तो देखे ना अड़ी अश्टूरैंट जो आपि आप इचर भी नहीं है श्टूरैंट है जेरी और इसके इनर्जी लेवल उसका कब्या लेवल कितना शांदार था और कितनी एनर्जी के साथ उनन एंट किया लेकिन खुदी ने डन्स के पूरी कोडी गलाप भी और की प्लीज कॉम अन दे स्टेज अगर आप शिव जी की रूप में हैं तो भी आजाईए कोई दिक्कत नहीं है सो इस्टेज पे में सभी टीचर्स है और इस मोकिय को हम चोड़ना नहीं चाहते हैं इस दे हम चेर्मेंट सर से रिक्वेस्ट करते हैं चेर्मेंट सर से बुलाना चाहते हैं सुजाता मेंट को बुलाना चाहते हैं द्यान सिंग जी गोटवाल सर को बुलाना चाहते हैं मधू मेंट को बुलाना चाहते हैं प्रियंक का मेंट को बुलाना चाहते हैं मनीश मेंट को बुलाना चाहते हैं कम अंदे स्टेज आईए हम चाहते हैं एक मोमेंटो लाए जाए जेरी को और माल्ती मेम को एक ता मेम भीट करेंगे एक दो एवार्ड दो मोमेंटो लेकर आएं कि अधिकल अपने स्टेज आए है इदर शुडहान को और आए यूश्ट आए नुशा और दो खिर गतला आी वैरिज और अब दीर प्रोसरि स्कुनरी ख़्यों कि ट्राइट बेता अघ़री ए वे घृड़कि एड़ a hop said lgm कर दो कर दो कर दो झाल झाल जाईटी शक्षेनम्हेज को एक मोमेंटों यादगार सुरूप उनकी आउस्तवेंडिग वर्किंग के लिए आज के प्रोग्राम को कोशूरत बनाने के लिए क्रेश नाइन बनाने के लिए किरेटिव आइडियास के लिए ईवह वह ब्याइक्ट जरी कााव्ट जरी रभाइब और यदिया रभाई आज जरी नरा दिए जरी पर्प्रमर्मंस थेया है जरी के लिए एक बर सबीदे लोग ताली युई जाए यह वह रवाध प्रफॉरमंस थी ऐसे मालती में बूप तो भूल गई तो आपको झाला है थाख और फोटो गजब हुआ है अजय आजय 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 ऐ, all the faculty members of department of education please come on the stage. बखते ही लाग्टा सुड़ी आर ले प्राग्टा, टी परigi अबह बएट Gibson झाल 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 वानीर्स फ olduğ मौतבर्णिस सेह PotPG जandomने पोड़ी कारएी सयादब। वानी घु़ीकाइऔ सेहितो जción कारिए जावनीघ्थी क्यों क्रिश्ध सिम्टर्णिस सेidd diagnostrukt spouse लग थे लोग्टी बास्ड कि महीं प्टैस् Boris वो अबना घर्टेखार झार्ट को रहें दूज रुटाज को अजया है तुझे आद कर लिया है आयत की तरह कायम तु हो गई है कायम तु हो गई है रिवायत की तरह तुझे आद कर लिया है मरने तलक रहेगी मरने तलक रहेगी तुझे आद की तरह तुझे आद कर लिया है और तुझे आद कर लिया है आयत की तरह ये तेरी और तेरी महुपत हयात है हर लब हर इसमें जीना उपर देटी बात है तेहती है इश्क दुनिया जिसे मेरी चाने मन को इस एक लख में ही चुपी खाइना है मेरे दिल की राहतों का तुझ जरिया बन गई है तेरे इश्क की मेरे दिल में कई दुन गई है तेरा सिक्र हो रहा है तेरा सिक्र हो रहा है इबादत की तरहा तुझे आद कर लिया है तुझे आद कर लिया है आद की तरहा खोस्त एई है इस जो स्च्वर्चा मेरे पूँ जराह जरादस बेड PER बांद की तरहा है चर्चाalnya झाराद से लिया है अव्या जो लो प्रादके रादस कर दो दो कर दो कर दो